तो व्हाट इज़ केमिकल बॉन्ड, क्या होता है केमिकल बॉन्ड, आखिर होता है क्या, है ना। आई होप सभी को आइडिया होगा हमारा कि एक ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो एग्जिस्ट करता है between two or more than two atom to hold them together, जो उन्हें बांध के रखता है बेटा, क्योंकि पीरियोडिक टेबल अब तक हमारा हो चुका होगा और हम पढ़ चुके हैं, उसमें हमारे पास है ना खूब सारे वन वन एटीन एलिमेंट्स हैं जो अभी तक डिस्कवर्ड हैं बेटा, आगे और भी डिस्कवर होते रहेंगे। तो वो तो एलिमेंटल फॉर्म में बेटा, बट अगर हम एलिमेंट्स की बात करें तो we have only one one eight, but compounds की अगर मैं बात करूँ तो वी हैव इनफाइनाइट कंपाउंड्स। तो आखिर ये इनफाइनाइट कंपाउंड्स बने कैसे? ये इनफाइनाइट कंपाउंड्स, इनफाइनाइट का मतलब कोई नंबर नहीं है बेटा, प्रैक्टिकली वेरी लार्ज। तो we have lots of compound, और वो आप सभी को पता भी है। अगर मैं ऑर्गेनिक chemistry की बात करता हूँ कार्बन के कंपाउंड्स की, तो हमें पता है बेटा कैटेनेशन टेंडेंसी की वजह से कार्बन के खूब सारे large in number, large in number को इनफाइनाइट बोला जाता है, खूब सारे कंपाउंड्स क्या होते हैं बेटा, एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है ना। तो इनफाइनाइट का मेरा सिंपल सा मीनिंग ये है कि खूब सारे कंपाउंड्स हैं। तो आखिर एलिमेंट्स वन वन एट है और कंपाउंड्स इतने सारे हैं, तो आखिर क्या है, क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं, एच सी एल क्यों एग्जिस्ट कर रहा है, जबकि हाइड्रोजन तो आपका नेचर में एच टू के फॉर्म में मिलता है, क्लोरीन हमें नेचर में सी एल टू के फॉर्म में मिलती है, एच सी एल बन गया। N A C L solid, nature में तो सोडियम आपका सॉलिड के फॉर्म में बेटा और सी एल टू गैस के फॉर्म में, तो हमें N A C L solid कैसे मिला? तो ये एग्जिस्ट कैसे कर रहे हैं बेटा? ये एग्जिस्ट कर रहे हैं क्योंकि इनके बीच में, इनके बीच में कोई ना कोई क्या है बेटा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन लिख लीजिए जल्दी से बेटा, force of attraction between two or more than two atoms, है ना, force of attraction between two or more than two atoms to hold them together, force of attraction between two or more than two atoms, ठीक है, to hold them together is known as, is known as chemical bond. ये एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बेटा, it is a force of attraction, it is a force of attraction between two or more than two atoms, two or more than two atoms, more than two atoms, ताकि वो है ना, it is a force of attraction between two or more than two atoms which hold them together, जो उन्हें टाइटली बाउंड करके रख रहा है उसे हम बुलाते हैं क्या बेटा, केमिकल बॉन्ड, ठीक है ना। तो इतना तो आई होप सभी को पता होगा बेटा। What are the reason of cause of chemical combination, आखिर एलिमेंट्स कंबाइन करके कंपाउंड बना ही क्यों रहे हैं, अगर हमसे पूछा जाए कॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, है ना। तो एक्चुअली ये सब चीज़ें तो आगे आती हैं बेटा जब थ्योरीज हम लोग पढ़ लेते हैं, बट एक रफ आइडिया मैं यहाँ से बता दूँ क्योंकि हाँ, तभी हमारे आगे की कहानी होगी बेटा। एटम्स जो होते हैं बेटा वो हाईली रिएक्टिव होते हैं, अनस्टेबल होते हैं। एटम्स जो होते हैं वो हाईली रिएक्टिव हैं, अनस्टेबल हैं। अगर एटम्स कंबाइन करके, अगर एटम्स कंबाइन करके मॉलिक्यूल के फॉर्म में चले जाते हैं तो उससे क्या होता है, उनकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी कम हो जाती है और स्टेबिलिटी क्या हो जाती है बेटा, बढ़ जाती है। लाइक अगर अब मैं हाइड्रोजन की बात करूं तो हम सभी को पता है कि हाइड्रोजन आपको नेचर में एच टू के फॉर्म में मिलेगा, न कि एच के फॉर्म में मिलेगा। हाइड्रोजन के एटम के फॉर्म में, एच के फॉर्म में नहीं मिलता बेटा। दैट मीन हुआ क्या है, दो हाइड्रोजन के एटम ने आपस में एक दूसरे से कंबाइन करके एक नया एच टू का क्या बनाया बेटा, मॉलिक्यूल। और उस मॉलिक्यूल में एच और एच के बीटम, बीटम बोल रहा हूँ, सॉरी, एटम के बीच में जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उसी को हम नाम देंगे बेटा केमिकल बॉन्ड, ठीक है ना। तो what are the reasons of, what are the reasons या कॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, ठीक है ना। सबसे पहला जो ये आगे की थ्योरी का पार्ट है बेटा, बट हम लोग नाम अभी से ले लें ताकि एक चीज़ बता दूं। फर्स्ट रीज़न है बेटा to complete their octet. Element चाहता है भैया, है ना, हालांकि इसमें खूब सारे ड्रॉबैक्स भी हैं, बट शुरू में हम समझने के लिए तो यही बोलते हैं टू कंप्लीट देयर ऑक्टेट। हर एलिमेंट चाहता है कि वो अपना ऑक्टेट क्या कर ले बेटा, कंप्लीट कर ले, है ना, एक्सेप्ट हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन तो डुप्लेट कंप्लीट करता है और हीलियम के तो कोई कंपाउंड आज तक डिस्कवर हुए ही नहीं है बेटा, ठीक है ना, ठीक है। नोबल गैसेस के भी अब कुछ कंपाउंड डिस्कवर हो चुके हैं बट हीलियम के नहीं है। तो हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सब एलिमेंट चाहते हैं कि वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करें, जिसे हम लुईस ऑक्टेट रूल भी बोलते हैं, जो हम आज के सेशन में ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। थोड़ा सा बस इंट्रोडक्शन बता दूँ, ठीक है ना। तो साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व करा बेटा कि जो octet N S two N P six configuration है, N S two N P six configuration है, दे फाउंड दैट कि ये कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। उस समय तक हमारे पास इनर्ट गैसेस, जो हम पीरियोडिक टेबल पढ़ चुके हैं, तो आई होप इनर्ट गैसेस का हमें पूरा आइडिया होगा। तो उस समय तक हमारे पास इनर्ट गैसेस के कोई भी कंपाउंड डिस्कवर नहीं थे, तो इस कॉन्फ़िगरेशन को सबसे स्टेबल माना गया। और जितने भी कंपाउंड साइंटिस्ट डिस्कवर करते गए उन्होंने देखा कि हर एलिमेंट चाह रहा है एक्सेप्ट हाइड्रोजन, बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि वो वन एस टू वो अपनी next nearest noble gas, hydrogen के लिए नेक्स्ट नियरेस्ट नोबल गैस कौन सी हुई बेटा, हीलियम, वो वन एस वन से वन एस टू में जाना चाहते हैं, इसलिए हाइड्रोजन के केस में हम डुप्लेट बोलते हैं। बाकी सभी एलिमेंट्स जो थे बेटा वो क्या कर रहे थे, वो चाह रहे थे कि हम लोग अपना ऑक्टेट किसी तरह से कंप्लीट करें, ठीक है ना, N S two N P six configuration को ऑब्टेन करें, ठीक है। तो ये साइंटिस्ट ने जब ऑब्जर्व करा तो उन्हें लगा कि यार इनर्ट गैसेस के कोई कंपाउंड नहीं मिल रहे हैं, मतलब ये पक्का ये कॉन्फ़िगरेशन सबसे ज़्यादा स्टेबल है। एंड एलिमेंट्स, एटम्स जो भी बोल दें बेटा हम लोग, they are undergoing in the process of bond formation, they are undergoing in the process of bond formation to achieve this stable configuration. तो पहला तो रीजन ये था बेटा टू कंप्लीट देयर ऑक्टेट। दूसरा था बेटा to minimise their energy. Atoms अभी मैंने बोला हाईली रिएक्टिव है, टू मिनिमाइज देयर एनर्जी, है ना, इनफैक्ट आप पोटेंशियल एनर्जी बोल सकते हो बेटा। एटम्स जो है मतलब हाईली रिएक्टिव है, और हाईली रिएक्टिव है मतलब उनकी पोटेंशियल एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होगी। अगर वो किसी तरह से अपनी पोटेंशियल एनर्जी को कम कर ले गए, अगर वो किसी तरह से अपनी पोटेंशियल एनर्जी को कम कर ले गए तो ऑब्वियसली हम ये मान के चल रहे हैं बेटा कि आप, ठीक है ना, इलेवन ट्वेल्थ के सब टॉपिक एटलीस्ट पढ़ चुके हैं बेटा। ये अब आपका टाइम सेवर कोर्स में, ठीक है ना, रिवीजन होगा फास्ट आपका, फास्ट मतलब अच्छे पेस से होगा बेटा, ऐसा नहीं कि कोई चीज़ उड़ा दी जाएगी, पहली चीज़। दूसरी चीज़ बेटा, जैसा चैप्टर वैसा वेश, आपको बोला गया है कि पचास मिनट तक थ्योरी, पचास मिनट तक क्वेश्चन, बट बॉन्डिंग में जो बेटा थ्योरी है वही क्वेश्चन है, है ना। तो मेरा सेशन मोर और लेस थ्योरेटिकल ही चलेगा, बीच बीच में क्वेश्चंस अपने आप ही आते जाएंगे, है ना। हर चैप्टर में वो हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि फिफ्टी टू सिक्सटी मिनट्स की थ्योरी हो और बाकी सब न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हो। तो बॉन्डिंग में एज सच न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं है, बीच बीच में जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वही आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको बीच बीच में कराते चलूँगा, ठीक है ना। तो हमें पता है बेटा, हम एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ते हैं, मॉडर्न Physics में भी पढ़ते हैं, बोहर मॉडल में, कि हर सिस्टम चाहता है बेटा वो ग्राउंड स्टेट, जो लोएस्ट एनर्जी स्टेट होती है वहाँ रहना पसंद करता है। तो यहाँ पर भी देखा गया बेटा कि एटम्स चाहते हैं अपनी पोटेंशियल एनर्जी को क्या करना बेटा, मिनिमाइज करना, ठीक है ना, है ना। State of minimum potential energy of any system is most stable, state of minimum potential energy for any system is most stable, ये हम थर्मोडायनेमिक्स में भी जज करते हैं। And when elements involve in the process of bond formation, when elements involved in the process of bond formation, it is found that, it is found that, ठीक है ना, क्या फाउंड करा गया है ना, it is found that energy of system decreases, energy of system decreases, system की एनर्जी कम हो रही है बेटा। So elements involve in the process of bond formation, elements involve in the process of क्या बेटा, बॉन्ड फॉर्मेशन है। अब अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से मैं लिंक कराऊं तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है आपका K Q one Q two by R, ठीक है ना। तो ये कहानी हालांकि वीबीटी में मैं फिर से समझाऊंगा, बट पहले मैं एक बार आपको यहाँ से समझा दूं। जब भी दो एटम्स आपस में एक दूसरे की तरफ अप्रोच करते हैं बेटा, ये इसका न्यूक्लियस, ये इसका इलेक्ट्रॉन, ये इसका न्यूक्लियस, ये इसका इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये कर्व भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमें पता होना ज़रूरी है। जब भी दो एटम्स एक दूसरे की तरफ अप्रोच करते हैं बेटा, तो हम सभी को पता है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से कि पॉजिटिव पॉजिटिव में रिपल्शन होता है, नेगेटिव नेगेटिव में भी रिपल्शन है बेटा, मतलब सिमिलर चार्जेस में रिपल्शन, डिसिमिलर चार्जेस में अट्रैक्शन, ठीक है। यहाँ पर चार तरह की इंटरेक्शन है बेटा, इसके न्यूक्लियस की इसके न्यूक्लियस से, है ना, इसको हम लोग एन वन न्यूक्लियस है इसलिए ई वन, एन टू और ई टू बात करते रहे, ठीक है। ठीक, ये जो है एन वन एन टू के बीच की बात करूँ तो बेटा रिपल्शन, और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच की बात करूँ तो रिपल्शन, क्योंकि सिमिलर चार्जेस के बीच में हमेशा रिपल्शन होता है। डिसिमिलर चार्जेस में अट्रैक्शन होता है, ये है बेटा अट्रैक्शन, ये है बेटा अट्रैक्शन, ठीक है। तो हमें दिख रहा है भैया हमारे पास दो रिपल्शन है, दो अट्रैक्शन है, ठीक है। रिपल्शन कौन कौन से बेटा, रिपल्शन कौन कौन से हैं, ई वन ई टू के बीच में रिपल्शन है, एन वन एन टू के बीच में रिपल्शन, ये रिपल्सिव फोर्सेस है बेटा। अगर बात करें बेटा एन वन ई टू की या एन टू ई वन की, इनमें है बेटा अट्रैक्शन, मतलब ठीक है ना, अट्रैक्टिव फोर्सेस भी हैं बेटा, रिपल्सिव फोर्सेस भी हैं। जब दो एटम्स एक दूसरे से इनफाइनाइट डिस्टेंस पे थे बेटा, जब दो एटम एक दूसरे से इनफाइनाइट डिस्टेंस पर थे बेटा, है ना, अब इनफाइनाइट डिस्टेंस मतलब practically very large difference distance, क्योंकि इनफाइनाइट कोई नंबर नहीं होती, मैंने अभी आपको समझा दिया, ठीक है ना। तो प्रैक्टिकली जब वो वेरी लार्ज डिस्टेंस पे थे बेटा, तो उस समय उनकी जो पोटेंशियल एनर्जी थी सिस्टम की वो ज़ीरो थी। जब डिस्टेंस इनफाइनाइट थी तब पोटेंशियल एनर्जी सिस्टम की कितनी थी बेटा, जीरो। बट जैसे जैसे वो पास आते जा रहे हैं, जैसे जैसे पास आते जा रहे हैं ना, अब शुरुआत में ये ऑब्जर्व करा गया बेटा, अब आप बोलोगे सर दो तो अट्रैक्टिव फोर्स हैं, दो रिपल्सिव फोर्सेस हैं, तो क्या करें। शुरुआत में पाया गया बेटा अट्रैक्टिव फोर्सेस का मैग्नीट्यूड ज़्यादा डोमिनेटिंग होता है, that's why atoms are starting approaching, जो भी बोले हम लोग ईच अदर, वो एक दूसरे की तरफ अप्रोच करते जा रहे हैं बेटा, है ना। अप्रोच करने के जाने का मतलब अब जो पहले वो प्रैक्टिकली खूब लार्ज डिस्टेंस पे थे, उनकी डिस्टेंस कम होती जा रही है बेटा, कम होती जा रही है, ठीक है ना, और पोटेंशियल एनर्जी भी सिस्टम की डिक्रीज होती जा रही है। मतलब इनडायरेक्टली मैं ये समझाना चाह रहा हूँ बेटा कि इस पर्टिकुलर प्रोसेस में आपका एनर्जी क्या हो रही है बेटा, रिलीज। इस रिलीज एनर्जी के लिए मैं ये सेकंड स्टेटमेंट आपको बता रहा हूँ। हालांकि ये एक तरह से वीबीटी का भी कॉन्सेप्ट है, बट वीबीटी में हम तब नहीं पढ़ेंगे, यहीं पढ़ लेते हैं। वीबीटी में हम सीधे ओवरलैपिंग से बात करेंगे बेटा, ठीक है। और ये मान के चल रहा हूँ मैं कि आपको सभी चीज़ें आती हैं, मैं केवल आपके जस्ट अब है ना टाइम सेवर कोर्स के हिसाब से रिवीजन करवाते हुए चलूँगा, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी सिस्टम की कम हो रही है बेटा, एनर्जी रिलीज हो रही है, और फाइनली अगर मैं इसे ए और बी मान लूँ, ठीक है ना, फाइनली एक स्टेट आती है बेटा, यही मैं ओवरलैपिंग जो कह रहा था, इस तरह से ए और बी के मॉलिक्यूल का आपका क्या हो जाता है बेटा, बॉन्ड बन जाता है, ठीक है ना। मतलब ए और बी एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आ जाते हैं, इस डिस्टेंस से ज़्यादा आप इन्हें क्लोज नहीं ला सकते हो बेटा। उस पर्टिकुलर डिस्टेंस पे ए और बी के न्यूक्लियाई के बीच की जो डिस्टेंस होती है बेटा, उसी को हम बॉन्ड लेंथ बोलते हैं, ठीक है ना। और इस पर्टिकुलर प्रोसेस में जो टोटल एनर्जी रिलीज होती है, ई आर लिख रहा हूँ शॉर्टकट में, इस पर्टिकुलर प्रोसेस में जो टोटल एनर्जी रिलीज होती है उसी को हम बुलाते हैं बेटा कौन सी एनर्जी, बॉन्ड एनर्जी, है ना। तो हमें bond length, bond energy, bond strength, ये जो पैरामीटर्स हैं जो आगे बॉन्ड ऑर्डर, इतनी सारी चीज़ें जो हम आगे कंपेयर करते हैं, एक रफ आइडिया हमें यहाँ से मिलना चाहिए बेटा, ठीक है। तो दिस इज़ द, आप बोल सकते हो कि सर रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट हो जाएं तो शुरू में, तो बेटा ये तो ठीक है ना, एक्सपेरिमेंटली हमें ऑब्जर्व करना पड़ेगा। हमें ये पता है कि atoms are highly reactive and they are unstable, और molecule is relatively, molecule is relatively more stable and less reactive. तो ऑब्वियसली एटम मॉलिक्यूल में बदलना चाह रहा है, मतलब शुरुआत में अट्रैक्टिव फोर्सेस का मैग्नीट्यूड ही डोमिनेट करेगा कौन से फोर्सेस को बेटा, रिपल्सिव फोर्सेस। स्टार्ट में हमेशा अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेट करेंगे किसको बेटा, रिपल्सिव फोर्सेस को। इस वजह से अगर हम अपना कर्व बनाते हैं बेटा, जो काफ़ी बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा भी गया है, है ना, हम अगर अपना कर्व बनाते हैं पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस किसका, distance, along Y axis is your potential energy, X axis is your distance, ठीक है ना। ऊपर पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव, नीचे ये जीरो वाली लाइन है बेटा, और नीचे पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव, ठीक है ना। जब एटम्स इनफाइनाइट पे थे तब पोटेंशियल एनर्जी जीरो थी बेटा। जब रिपल्सिव फोर्सेस होंगे बेटा तो सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, मतलब पॉजिटिव होगी। जब अट्रैक्टिव फोर्स होंगे तो कम होगी। तो ये कर्व कुछ इस तरह का आता है, जो मुझे उम्मीद है सभी को पता भी होगा बेटा, ये ध्यान रखना भी हमारे लिए ज़रूरी है। तो इस तरह से आपका ये कर्व आ रहा है, ठीक है ना। ये जब ए और बी इनफाइनाइट डिस्टेंस पे थे बेटा, उसके बाद जब वो किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आ गए बेटा, ये तब का है, इसी को हम बोलते हैं क्या बेटा, state of minimum energy. It is state of minimum energy. और ये मिनिमम एनर्जी का मतलब यहाँ पर ए और बी के बीच में पक्का बॉन्ड बन चुका है बेटा। ये जो डिस्टेंस है बेटा, इस डिस्टेंस को यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसे आप बॉन्ड लेंथ बुलाते हो बेटा। और इस प्रोसेस में जो जितना डिक्रीमेंट इन एनर्जी है, मतलब इनडायरेक्टली इतनी एनर्जी रिलीज हुई है, इस रिलीज एनर्जी को ही हम क्या बुलाते हैं बेटा, bond energy. The energy release in this process is known as bond energy. हाँ, इससे ज़्यादा अब अगर आप एटम्स को पास ले आए बेटा, अगर हम इससे ज़्यादा एटम्स को पास ले आएंगे तो उल्टे उनके बीच में रिपल्सिव फोर्सेस डोमिनेट करना चालू हो जाएंगे। इस वजह से हमारे सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी वापस बढ़ रही है। Are you getting my idea? इसलिए हम लोग एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से ज़्यादा उन्हें क्लोज नहीं ला सकते। This are the reasons for cause of chemical combination. ठीक है, चलिए अब हम बात करें बेटा टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड, और फिर हम हमारा चैप्टर बढ़ते चलें। टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड थोड़ा थोड़ा अगर आप पुराना पढ़ लेंगे बेटा उससे कोई नुकसान नहीं होगा, फ़ायदा ही होगा, ठीक है ना, ठीक है, फ़ायदा ही होगा, इतना मैं अभी से बता दूँ। केमिकल बॉन्ड्स को हम लोग, है ना बेटा, बेसिकली ज़्यादा दूर ना हो जाए, थोड़ा पास ले लेते हैं, ठीक है ना, क्योंकि अभी और ब्रांचेस बनानी है। तो हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं बेटा, पहले हैं आपके स्ट्रॉन्ग, दूसरे हैं वीक। पहले टाइप के बॉन्ड है बेटा स्ट्रॉन्ग, दूसरे वाले को बोलेंगे हम लोग वीक, पहली चीज़, ठीक है। दूसरा पहला वाला जो है बेटा बिटवीन बॉन्डेड एटम्स होगा, बिटवीन बॉन्डेड एटम्स, एटम्स के बीच में बन, बनेगा बेटा। और ये होता है वीक वाले जो होते हैं बेटा between non bonded atoms, it is between non bonded atoms, ठीक है। थोड़ा बहुत हो सकता है एटम्स का एस वैस ना दिख रहा हो, उतना कॉपरेट कर लेना बेटा। मैंने फ्रेम एक प्रॉपर सेट करा है, बट कभी कभी आगे पीछे हो जाता है। ये है बेटा इंटर एटॉमिक ना, दिस इज इंटर एटॉमिक, मतलब ये एटम्स के बीच में बनते हैं बेटा, जबकि वो जो है बेटा इंटर मॉलिक्यूलर हैं, ये मॉलिक्यूल्स के बीच में बनते हैं, दिस आर इंटर मॉलिक्यूलर, ठीक है ना। इसमें जो रिलीज्ड एनर्जी है बेटा, शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, ई आर बोलो एनर्जी रिलीज या आर ई बोलो रिलीज एनर्जी, है ना, रेजोनेंस एनर्जी मत समझ लेना इसको। इसमें जो रिलीज एनर्जी है बेटा that is greater than 42 kilo joule, और जबकि यहाँ पे जो रिलीज एनर्जी है वो लेस देन 42 किलो जूल, आ रही मेरी बात समझ में, ठीक है ना। अब डिपेंड करेगा कि हमने कौन से एलिमेंट्स लिए हैं बेटा। अब देखो ए और बी, ए और बी और उनके नेचर की बात करूं, नेचर मतलब बेसिकली इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है और बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, ठीक है, हम साइंटिफिक वे में पढ़ेंगे बेटा चैप्टर को, जो आपने अभी तक पढ़ा है उससे तो हम काफ़ी अच्छे लेवल पर ले जाएंगे इस टॉपिक को, ठीक है ना, बट थोड़ा सा फास्ट काम करेंगे, वो आप समझ सकते हो बेटा। क्यों? क्योंकि आपने ज्वाइन ही टाइम सेवर कोर्स के लिए करा है, तो टाइम सेव करते हुए मज़े लेते हुए चीज़ों को समझेंगे और अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे और रैंक फोड़ेंगे अच्छी हम लोग, ठीक है। तो अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है बेटा, तो ऐसा बनने वाला बॉन्ड है ionic bond. My name is bond, ionic bond, ठीक है। सेकेंड पॉसिबिलिटी ये हो सकती है बेटा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ए की भी ज़्यादा बी की भी ज़्यादा, ठीक है ना। तीसरी पॉसिबिलिटी है ना, ए की कम बी की भी कम। आप बोलो सर चौथी बी की कम बी की कम और ए की ज़्यादा, तो वो पहली और है ना, ए और बी कोई रूल नहीं कि बेटा इसी को ए मानो इसी को बी मानो, वो ऑटोमेटिकली फर्स्ट केस हो जाएगा। यहाँ तो दोनों की ज़्यादा, इनडायरेक्टली तीन ही केस है, या दोनों की ज़्यादा या दोनों की कम, या एक की कम एक की ज़्यादा। वो कौन है बेटा, दो कोई भी हो सकता है। अगर दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है बेटा, तो इस तरह का बनने वाला बॉन्ड या तो कोवालेंट बॉन्ड होगा बेटा या कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा, या तो कोवालेंट बॉन्ड या कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक है ना। और अगर दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो इस तरह का बनने वाला बॉन्ड होता है मेटेलिक बॉन्ड, है ना। क्योंकि हमें इतना तो पता ही है बेटा कि मेटल्स जो होती हैं, metals are less electronegative, metals, metals are less electronegative. Basically मुझे बोलना चाहिए कि मेटल्स आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव। और नॉन मेटल्स की बात करूं बेटा तो नॉन मेटल इलेक्ट्रोनेगेटिव होती है, ठीक है। ये तो आप सभी को पता भी होगा, नहीं पता है तो आज से ही ध्यान रखें बेटा, हर एक चीज़ अब ध्यान रखते हुए चलना है, ठीक है। अब अगर हम वीक बॉन्ड की बात करें बेटा, तो वीक बॉन्ड को भी अगेन हम, इसलिए मैंने बोला था ना, दो कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं बेटा। एक तरह के बॉन्ड है आपके वीक वॉन्डरवॉल फोर्सेस। ये पूरे चैप्टर में हमें कौन कौन से बॉन्ड पढ़ने हैं पूरा ओवरव्यू आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। Weak van der Waals forces, weak van der Waals forces का मतलब है बेटा जिनमें release energy less than eight kilo joule हो, ठीक है। इसको मैं थोड़ा और नीचे ले ले रहा हूँ। और दूसरा है बेटा आपका कौन सा, hydrogen bond. Second one is our hydrogen bond. Hydrogen bond में क्या होता है बेटा, रिलीज एनर्जी जो होती है ना, इस, in some special cases, in some special, ये पर मोल के रिस्पेक्ट में लिख रहा हूँ बेटा, है ना। कुछ स्पेशल टाइप के हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं बेटा जिनमें रिलीज एनर्जी आपकी वेरी हाई होती है, जो सिमेट्रिक हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहलाती है, वो सब हम एच बॉन्ड में डेप्थ में देखेंगे। अभी मैं केवल आपको केमिकल बॉन्ड का आइडिया दे रहा हूँ बेटा, ठीक।
ठीक है, मेटेलिक बॉन्ड भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। तो आज के सेशन में हम फर्स्ट थ्री बॉन्ड्स को जल्दी से डिस्कस करेंगे, लुईस ऑक्टेट रूल को समझेंगे, फॉर्मल चार्ज को समझेंगे, ये सब क्या होते हैं, इतनी चीज़ें हम आज के सेशन में कवर करके जाएंगे साइंटिफिक वे में, मज़ेदार वे में। ठीक है, release energy less than eight kilo joule, यहाँ पर एट से कितना फोर्टी टू। अब वैन डर वाल फोर्सेस जो है बेटा, है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड आप सभी को पता है दो टाइप के होते हैं, ये इंटर, इंटर भी होते हैं, पहला इंटर मॉलिक्यूलर और इंट्रा मॉलिक्यूलर, है ना। इंटर मॉलिक्यूलर मतलब दो अलग अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में बेटा, इंट्रा मतलब विद इन द सेम मॉलिक्यूल। अब वैन डर वाल फोर्सेस की बात करूं बेटा तो ये तीन टाइप के हैं, डाइपोल डाइपोल, ठीक है ना, डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल, ठीक है ना, और third one is instantaneous dipole induced dipole. पूरे नाम नहीं लिख रहा हूँ, आप लिख लेना क्योंकि आगे तो डिस्कस करना ही, आप जरूर लिखना। Dipole dipole, dipole induced dipole, induced dipole, sorry instantaneous dipole और induced dipole, these are the three types. और इनके अलग से नाम भी होते हैं बेटा, ठीक है ना। डाइपोल डाइपोल को, डाइपोल डाइपोल फोर्स को क्या बोलते हैं हम लोग बेटा, Keesom forces, its name is Keesom, ठीक है। डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल को हम लोग बोलते हैं डिबाई, और induce instantaneous dipole induced dipole को हम लोग L D F, London dispersion force, है ना। लंदन डिस्पर्जन फोर्स का मतलब ये नहीं बेटा कि ये फोर्सेस लंदन में डिस्कवर हुए थे इसलिए इनका नाम पड़ा है बेटा, नाम है बेटा, ठीक है ना, लंदन डिस्पर्जन फोर्स नाम है। और इसके अलावा भी हमारे पास सम अदर फोर्सेस में दो टाइप के और फोर्सेस है जो वीक कैटेगरी के ही हैं बेटा, दैट इज आयन डाइपोल, है ना, और second one is ion induced dipole, है ना। वैन डर वाल फोर्सेस ये तीन होते हैं बेटा, क्योंकि जब हम वीक फोर्सेस पढ़ते हैं तो ठीक है ना, टीचर की आदत होती है वो एक साथ पांचों लिखा देता है, बट वैन डर वाल फोर्सेस ये तीन है, बाकी दो तो अदर फोर्सेस की कैटेगरी के हैं। तो आई होप ये पहले एक रफ आइडिया आपको मिल चुका है कि इतने तरह के बॉन्ड्स अब हमें यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो अब विदाउट वेस्टिंग our time हम बढ़ते हैं पहला बॉन्ड बेटा आयनिक बॉन्ड, ठीक है। अभी हम आज के क्लास में बॉन्ड कैसे बन रहा है आयनिक बॉन्ड उसको समझेंगे बेटा। इसकी बाकी जो डेप्थ कहानी है, thermal stability, solubility, Fajans rule, वो सब हम at the end of chapter करते हैं, है ना। आज की क्लास में केवल हम बॉन्ड के फॉर्मेशन को समझ रहे हैं बेटा, थोड़ी बहुत कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे बन रहा है। तो फर्स्ट बॉन्ड हम लिखेंगे बेटा, कौन सा बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड। और first bond is ionic bond, और first bond is ionic bond. नाम सही है बेटा कि ये किनके बीच में बनेगा, आयंस के बीच में, ठीक है ना। ये बनता है किनके बीच में, आयंस के बीच में, इसलिए इसका नाम है कौन सा बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड, है ना। तो लिखना आयनिक बॉन्ड में, है ना, bond form between ions, bond form between ions. और आयंस हमें पता है बेटा, अगर हम है ना पीरियोडिक टेबल ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो आयंस दो तरह के होते हैं बेटा, केटायन जो बनता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से, एनायन जो बनता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन से। Bond form between ions is known as ionic bond, पहली डेफिनेशन है ना, ये दे सकते हो बेटा, ठीक है ना। आयंस के बीच में बनने वाला bond, bond form between ions, bracket में केटायन और एनायन, ठीक है ना। आप केटायन केटायन के बीच में मत बोल देना क्योंकि बॉन्ड बनेगा ही नहीं, रिपल्शन होगा। एनायन एनायन के बीच में मत बोल देना, बॉन्ड बनेगा ही नहीं, रिपल्शन होगा। Bond form between ions that is cation anion is known as ionic bond, ठीक है ना। सेकंड हम बोल सकते हैं बेटा bond form by complete transfer of electron, bond form by complete transfer of electron, क्योंकि एटम्स को जब बॉन्ड बनाना है बेटा तो वो बॉन्ड बना सकता है या तो इलेक्ट्रॉन का ना, ऑब्वियसली जब बॉन्ड बनेंगे बेटा या तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती, होती है बेटा या ट्रांसफर होता है, ठीक है ना। आयनिक बॉन्ड बनता है by complete transfer of electron, मतलब एक एलिमेंट अपना इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से लूज करता है बेटा, दूसरा एलिमेंट पूरी तरह से अपना इलेक्ट्रॉन गेन करता है, और उनसे जो बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड को हम बुलाते हैं कौन सा बॉन्ड बेटा, आयनिक बॉन्ड, ठीक है ना। ठीक है, तो अब जैसे अगर हम NaCl का फॉर्मेशन समझें, NaCl सॉलिड कि आखिर ये कैसे बना है, तो NaCl सॉलिड बनता है कैसे बेटा, Na ने अपना इलेक्ट्रॉन लूज करा, ठीक है ना, Na प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन गैस में आया, है ना, Cl ने इसी इलेक्ट्रॉन को गेन करा बेटा, वो Cl से Cl माइनस गैस में आया, एक ने इलेक्ट्रॉन लूज करा बेटा, ऊपर वाले ने इलेक्ट्रॉन लूज करा है और नीचे वाले ने इलेक्ट्रॉन क्या करा है बेटा, गेन, और इनके कॉम्बिनेशन से, इनके कॉम्बिनेशन से, ठीक है ना, Na प्लस और Cl माइनस जो आपके बन चुके हैं बेटा, ये दोनों कंबाइन करके बनाते हैं किसका फॉर्मेशन बेटा, NaCl सॉलिड का। हाँ, अब ये सॉलिड ही क्यों है ये भी अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है ना। तो NaCl सॉलिड बना, तो इस तरह से आपका हुआ है। तो बेसिकली आयनिक बॉन्ड एक ट्रू बॉन्ड है ही नहीं बेटा, है ना। आप नीचे चाहो तो लिख भी लेना कि it is basically electrostatic force of attraction between, है ना, ये भी नोट कर लेना जल्दी से। It is basically electrostatic force of attraction between oppositely charged ions, it is basically electrostatic force of attraction between oppositely charges charge of ions, ठीक है ना। ये बेसिकली अपोजिटली चार्ज आयंस के बीच में एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इस वजह से हम आयनिक बॉन्ड को इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बुलाते हैं, है ना। Hence ionic bond is also known as electrovalent bond, है ना। और ये बेसिकली कई बुक्स में है ऐसे भी बोलते हैं बेटा कि ये ट्रू बॉन्ड नहीं है, it is simply electrostatic force of attraction between opposite charge है। क्योंकि जैसे एच सी एल हमें दिखाना होता तो हम एच और सी एल के बीच में एक बॉन्ड दिखाते हैं बेटा, सिंगल बॉन्ड बना हुआ। आप यहाँ बॉन्ड नहीं दिखाते हो, क्यों नहीं दिखाते हो? क्योंकि इनके बीच में केवल इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बेटा, और ये लैटिस बनाते हैं अपना, है ना। What is the meaning of lattice अभी मैं आपको समझा रहा हूँ। तो एन ए सी एल है बेटा, मान लीजिए एम जी ओ होता, एक दो एग्जाम्पल और दे दूँ तो एम जी ओ कैसे बनता है बेटा, एम जी अपने दो इलेक्ट्रॉन लूज करके एम जी प्लस टू बनाता, ठीक है ना। ऑक्सीजन अपने दो इलेक्ट्रॉन गेन करके ओ माइनस टू बनाता, तो M G plus two gas. अब ये सब चीज़ें ना मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ क्योंकि इतना मैं उम्मीद करता हूँ पता ही होगा, इससे बन गया कि एम जी ओ सॉलिड, ठीक है ना। मान लीजिए एक एग्जाम्पल और लेता हूँ बेटा, A L C L three, तो इसमें क्या हुआ, एल्यूमिनियम आपका एटॉमिक नंबर 13, 283, उसने 3 इलेक्ट्रॉन लूज करे बेटा, ए एल प्लस थ्री बना, ठीक है ना। सी एल का 17 है, 287, ठीक है ना। एक इलेक्ट्रॉन सी एल गेन करके सी एल माइनस में जाता है, देखो इसने भी अपना ऑक्टेट कंप्लीट करा, उसने भी, ठीक है ना। ये हालांकि लुईस ऑक्टेट रूल है, बट हम सुनते चलें तो कोई बुराई नहीं है। हमारे पास एक क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया है बेटा, तो अगर हमारे पास 3 क्लोरीन हो जाए, है ना, in fact A L F three बोलना चाहिए। आप बोलोगे क्यों, है ना, आप कई जने ए एल, ठीक है ना, कई बुक्स में A L C L three ही एग्जाम्पल लिखा होता है बेटा ना। तो A L C L three अगर हम बात करें बेटा एनहाइड्रस फॉर्म में, it is a covalent compound. Hydrated form में जरूर ये एल प्लस थ्री और थ्री सी एल माइनस में आ जाता है, तो हम ए एल एफ थ्री की बात कर लेते हैं बेटा, है ना, सेम कहानी। और यहाँ पर आपका ये बनना देता है A L F three solid, ठीक है ना, ये एक आयनिक बॉन्ड एग्जिस्ट करता है। इस तरह से हमारा क्या हुआ बेटा, आयनिक बॉन्ड का यहाँ पर क्या हुआ बेटा, फॉर्मेशन हुआ। आ रही मेरी बात समझ में? अब यहीं पर इसे हम इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं बेटा। तो ये तो डेफिनेशन बनने का तरीका, ठीक है ना। यहीं पर अगर हम इलेक्ट्रोवैलेंसी की बात करें बेटा, छोटी छोटी चीज़ें बस आयनिक बॉन्ड से रिलेटेड हम यही समझ लेंगे सब, और बाकी जो चीज़ें मैंने बोली है thermal instability, solubility order, lattice energy से थर्मल स्टेबिलिटी को पता करना बेटा, ये सब हम at the end of chapter जो कोटा का कल्चर बेटा ना जैसे पढ़ाया जाता हम वैसे ही आपको पूरा पढ़ाएंगे, आपका समय बचाते हुए, ठीक। तो इलेक्ट्रोवैलेंसी का मतलब लिखना है बेटा, it is defined as total number of electron lost और gained by the element. Electrovalency, जैसे वैलेंसी बोलते हैं ना हम लोग, अब हम यहाँ इलेक्ट्रोवैलेंसी बोलेंगे, it is defined as total number of electron lost और गेन्ड बाय एन एलिमेंट। कोई एलिमेंट कितने इलेक्ट्रॉन को लूज या गेन कर रहा है बेटा, वो उसकी कहलाती है क्या, इलेक्ट्रोवैलेंसी, ठीक है ना, वो उसकी कहलाती है क्या बेटा, इलेक्ट्रोवैलेंसी, ठीक। अब यहाँ पर इलेक्ट्रोवैलेंसी में दो तरह की हो सकती है बेटा, पॉजिटिव भी हो सकती है बेटा, नेगेटिव भी, ठीक है ना। कैटायंस के लिए अगर कैटायंस है ऑब्वियसली पॉजिटिव चार्ज है तो हम पॉजिटिव इलेक्ट्रोवैलेंसी की बात करेंगे। एनायंस होंगे बेटा, अगर एनायंस होंगे तो हम उनके लिए बात करेंगे नेगेटिव इलेक्ट्रोवैलेंसी की, ठीक है। जैसे सोडियम की बात करेंगे तो sodium in fact alkali metal लिख दे रहा हूँ ना जल्दी में, उनकी इलेक्ट्रोवैलेंसी 1, ठीक है ना। मैग्नीशियम जो बेसिकली एल्कलाइन अर्थ मेटल है उनकी इलेक्ट्रोवैलेंसी की बात करेगा, पॉजिटिव इलेक्ट्रोवैलेंसी 2, क्योंकि N A N A plus के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, M G M G plus two के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। एल्यूमिनियम है उसकी इलेक्ट्रोवैलेंसी 3, अमोनियम आयन है बेटा एन एच फोर प्लस, उसकी इलेक्ट्रोवैलेंसी 1। अब ये पूरी अमोनियम आयन की है बेटा, ठीक है ना, ये पूरी अमोनियम आयन की है, ऐसे नहीं कि आप किसी एक एटम के रिस्पेक्ट में बोले ना, ऊपर दो एटम थे। इधर नेगेटिव की बात करें बेटा, हेलोजन्स हेलाइड की बात करें कोई भी हो सकता है 1, सल्फाइड की बात करोगे बेटा, ठीक है ना, 2, ऐसे नाइट्राइड फॉस्फाइड इनकी बात करेंगे बेटा 3, सल्फेट की बात करेंगे 2, है ना, फॉस्फेट की बात करेंगे 3, है ना, ये माइनस नहीं है बेटा, ये नंबर लिखिए, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोवैलेंसी है, टर्म हमें पता होना चाहिए जल्दी से, ठीक। अब देखिए फॉर्मूला, इनका फॉर्मूला कैसे बनता है, है ना, आयनिक कंपाउंड का फॉर्मूला कैसे बनता है। आयनिक कंपाउंड का फॉर्मूला बनता है बेटा क्रिस क्रॉस रूल से, ठीक है। और आगे हमें पता है बेटा chemistry में आप लोगों के खूब थोड़े से कंफ्यूजन और डर होते हैं, क्योंकि आपको उस लेवल पे ढंग से डेप्थ में नहीं समझाई जाती है, है ना। मेडिकल वालों को थोड़ा सा ये मानते हुए पढ़ा दिया जाता है कि ये तो रट्टाफिकेशन में खूब माहिर हैं, जल्दी से रट लेंगे ना। और मैं थोड़ा सा आपको साइंटिफिक वे में चीज़ों को समझाते हुए पढ़ाऊँगा बेटा, ताकि तब थोड़ा सा आपको मज़ा आए, ठीक है। तो फार्मूला के लिए हम लोग यूज़ करते हैं बेटा criss cross rule. What is the meaning of criss cross rule? Criss cross rule क्या बोलता है क्रिस क्रॉस रूल? कुछ नहीं बोलता बेटा। अगर केटायन के ऊपर प्लस एक्स चार्ज है बेटा, एनायन के ऊपर माइनस वाई, ये आगे हमें हर चैप्टर में बेटा लिक्विड सॉल्यूशन में ज़रूरत पड़ेगी, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ज़रूरत पड़ेगी, आयनिक इक्विलिब्रियम में ज़रूरत पड़ेगी, mole concept that is concentration term में ज़रूरत पड़ सकती है, इतनी जगह ज़रूरत पड़ेगी, ध्यान रखना। ए प्लस एक्स और बी माइनस वाई से मिलकर कंपाउंड बनाना है बेटा, ठीक है ना। तो क्रिस क्रॉस रूल बोलता है कि इनके जो कोफिशिएंट होंगे बेटा वो अपोजिट हो जाएंगे, मतलब ए का कोफिशिएंट वाई, बी का कोफिशिएंट एक्स। और ये कुछ नहीं है बेटा, देखो आप तो थर्टींथ में हो, हम मान के ही चल रहे हैं बेटा ना कि आप इसी साल, मतलब that is ये कोर्स स्पेशली लॉन्च करा गया है ट्वेंटी ट्वेंटी वन neet वाले बच्चों के लिए, तो आप इसी साल neet देने वाले हो, मतलब इस साल से मेरा मीनिंग है ट्वेंटी ट्वेंटी वन है ना। आप बोलोगे सर अभी तो दो हज़ार बीस चल रहा है, मेरा मीनिंग मतलब इसी साल से मेरा मीनिंग इस सेशन की बात करें जो हम सेशन पढ़ा रहे हैं उसकी बात करें बेटा, सेशन एंड की, ठीक है। क्योंकि मैं मेरे मुंह से बार बार इसी साल निकलेगा तो ऐसे नहीं आप हर बार मनी मन हंसते रहे, ठीक है। तो हमारे पास बेटा समय कम है और हमें ये पता होना चाहिए, और ये हमने करा क्यों है बेटा, ठीक है, रूल बनाना एक अलग बात है, करा क्यों है, हमने करा है बेटा चार्जेस को बैलेंस करने के लिए। कोई भी कंपाउंड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है बेटा, न्यूट्रल होने के लिए जितना है ना टोटल पॉजिटिव चार्ज जितना होगा उतना ही नेगेटिव चार्ज। यहाँ पे प्लस टू माइनस टू था इसलिए वन वन आपने लिया है। यहाँ देखो केटायन के ऊपर तीन चार्ज था बेटा, बट एनायन के ऊपर एक चार्ज था, तो इसका कोफिशिएंट वन यहाँ चले गया जो बाय डिफॉल्ट दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि वन लिखने की ज़रूरत नहीं है, और इसका कोफिशिएंट थ्री आपका उठ के यहाँ चले गया। क्या ये मेरी बात सभी को समझ में आ रही है? वही काम आपने यहाँ पे करा है बेटा, क्योंकि हम रटना नहीं है बेटा, समझना है छोटी छोटी चीज़ों को, आपके लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो यहाँ पर हम ए प्लस एक्स का मतलब है एक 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 कैटायन के ऊपर एक्स यूनिट का पॉजिटिव चार्ज है बेटा। अगर हमने वाई ले लिया है तो हमारे पास टोटल पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि आगे हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो physical chemistry का चैप्टर है बेटा उनमें बच्चों को हमने देखा है रेडॉक्स में वो total positive charge total negative charge भी नहीं निकाल पाते, इसलिए साइंटिफिक वे में चीज़ों को समझो। टोटल पॉजिटिव चार्ज हो गया एक्स वाई यूनिट का बेटा, यहाँ से टोटल नेगेटिव चार्ज भी एक्स वाई यूनिट का ही है बेटा। Compound as a whole electrically neutral होता है और इनके कॉम्बिनेशन से जो कंपाउंड बनेगा बेटा वो ए वाई बी एक्स।
तो ये प्लीज़ मैं आज से ही बोल रहा हूँ बेटा, मुझे उम्मीद तो है सबको पता होगा, बट तब भी मैं अपनी तरफ से एक बार फिर से बोल रहा हूँ बेटा, क्योंकि मैंने कोटा में पढ़ाते वक्त थर्टीन तक के बच्चों को देखा है इसमें गड़बड़ करते हुए, ठीक है ना, ठीक है, थर्टीन तक के बच्चों को गड़बड़ करते हुए देखा। हमें कंपाउंड तुरंत बनाते भी आना चाहिए आयन से और तोड़ते भी आना चाहिए, ठीक है ना। लाइक अगर मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपके पास ए प्लस टू है बेटा और बी माइनस थ्री है, इनके कॉम्बिनेशन से कौन सा कंपाउंड आप बनाओगे, ठीक है ना, कैसे बनाओगे, तो आप बोलोगे ये थ्री होगा बेटा, ये टू होगा, और इनके कॉम्बिनेशन से हम बनाएंगे A three B two compound. Indirectly हम कुछ नहीं कर रहे हैं बेटा, हम बस एज ए होल चार्ज को क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्टली मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ बेटा, मैं एज ए होल बस चार्ज को क्या कर रहा हूँ बेटा, न्यूट्रलाइज कर रहा हूँ, है ना, ए थ्री बी टू। अब आप बोलोगे बेटा इसमें है ना ए बी टाइप का कंपाउंड है, उसके लिए तीन पॉसिबिलिटीज है। ए बी टाइप का कंपाउंड है तो वो ए प्लस, आगे ये खूब जगह ज़रूरत पड़ेगी आपको, B minus, A plus two, B minus two, A plus three और B minus three, all three possibilities are there. ये हमें आयनिक इक्विलिब्रियम में भी ज़रूरत पड़ती है बेटा जब हम सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट पढ़ते हैं। ए प्लस बी माइनस के एग्जाम्पल लाइक एन ए सी एल, ठीक है ना, A plus two B minus two का एग्जाम्पल बेटा एम जी ओ। अब आप बोलोगे सर इसमें क्यों नहीं टू टू लिखा है, टू टू था तो इसका ऑप्शन टू इधर, इसका टू, तो आपको पता ही होगा बेटा हम मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला हमेशा एम जी ओ लिखते हैं, ना कि एम जी टू ओ टू, क्योंकि आयनिक कंपाउंड्स को, आयनिक कंपाउंड्स के लिए हमेशा इंपेरिकल फार्मूला लिखा जाता है। आई होप मोल कॉन्सेप्ट में आपको इंपेरिकल फार्मूला वर्ड पता होगा बेटा, क्योंकि ये वैसे भी मॉलिक्यूल के फॉर्म में एग्जिस्ट ही नहीं करते बेटा, they exist in the form of किसके, लैटिस, ये लैटिस के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, तो ये इनका एम्पेरिकल फार्मूला है। और A plus three B minus three बेटा इसका एग्जाम्पल दें लाइक, तो आपको आप बोल सकते हो एल्यूमिनियम नाइट्राइट, एल्यूमिनियम फॉस्फाइड। तो इसमें भी ऐसा नहीं कि हम ए एल थ्री और मतलब ए थ्री बी थ्री लिखें बेटा, इंपेरिकल फार्मूला में आपको इसे ए एल एन लिखना है, ठीक है। तो ये क्रिस क्रॉस रूल आज से कंपाउंड को तोड़ना बनाना प्लीज़ ध्यान रखें बेटा। अब देखिए इसी के ऊपर है ना मैं अच्छा सा क्वेश्चन लिख के लाया था, मैंने क्या बोला क्वेश्चन में साथ ही साथ बताते चलूँगा बेटा। बेसिकली जो थ्योरी है वही क्वेश्चन है। हमसे बोल रहा है कि एक कोई मेटल एम है बेटा, उसके सल्फेट का फॉर्मूला एम एस ओ फोर है, और neet में इस लेवल के क्वेश्चन आते भी हैं छोटे छोटे बेटा, क्योंकि एक मिनट में क्वेश्चन करना होता है बेटा, है ना, और मैं तो आपको आधे मिनट में करना सिखाऊंगा, ये मेरा आपसे ठीक है ना प्रॉमिस है बेटा। धीरे धीरे हम आगे बढ़ते जाएं तो आप फील करोगे कि हाँ यार मज़ा तो आ रहा है और क्वेश्चन जल्दी भी बन रहे हैं। हमसे बोल रहा है एक मेटल कोई एलिमेंट एम है, उसके सल्फेट का फार्मूला एम एस ओ फोर है, उसके फॉस्फेट का फार्मूला बताओ। ऐसे क्वेश्चन, ये देखिए पहला क्वेश्चन है, उसके फॉस्फेट का फार्मूला बताओ। अब मेटल अगर सल्फेट का फार्मूला एम एस ओ फोर है बेटा, तो मेटल के ऊपर प्लस टू यूनिट चार्ज है, ठीक है ना, क्योंकि सल्फेट आपके सामने लिखा हुआ है, माइनस टू चार्ज है। तो अब बेसिकली आपको उसका फॉस्फेट बनाना है, तो इनडायरेक्टली आपको एम प्लस टू वाली है और फॉस्फेट माइनस थ्री वाला है, इनके कॉम्बिनेशन से क्या बनेगा। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं बेटा, ये तीन लेना पड़ेगा, ये दो लेना पड़ेगा, तो हम बोलेंगे M three P O four whole twice.
ठीक है ना। मैं एग्जाम में ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप एग्जाम में इस तरह से लिख के करें बेटा, एग्जाम में तो फास्ट होना चाहिए ये काम आपका, एग्जाम में ये बच्चों जैसे लिख के नहीं करना, बट अभी मैंने समझाया है ना। दूसरा क्वेश्चन देखिए, अगर हमसे बोल रहा है एक मेटल एम है बेटा, एक मेटल एम है, उसके नाइट्राइट का फॉर्मूला एम थ्री एन टू है, एक मेटल एम है उसके नाइट्राइट का फॉर्मूला एम थ्री एन टू है, तो बताओ कि एम क्या क्या हो सकती है। उसने बोला है एक ऑप्शन में सोडियम बेटा, एक ऑप्शन में आपका एल्यूमिनियम, एक ऑप्शन में उसने बोला है मैग्नीशियम, लाइक दिस, तीन ही ऑप्शन है, ठीक है ना। तो अब देख लीजिए बेटा एम थ्री एन टू है, तो इसका मतलब इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन में बच्चा बोलता है सर ये कैसे कर लिया। आगे हमें ज़रूरत पड़ती है बेटा काफ़ी चैप्टर्स में कि हम कंपाउंड के फॉर्मूले सही लिख पाएँ, ठीक है ना। तो यहाँ से हमें पता होना चाहिए एम थ्री एन टू लिखने का मतलब मेटल के ऊपर प्लस टू चार्ज है, नाइट्राइट के ऊपर माइनस थ्री है जो मैंने लिख ही दिया है बेटा, ठीक है ना। और प्लस टू वाली यहाँ पर केवल और केवल कौन सी है बेटा, मैग्नीशियम, क्योंकि सोडियम की इलेक्ट्रोवैलेंसी तो वन है, एल्यूमिनियम की थ्री है बेटा, मैग्नीशियम की कितनी है टू। क्या ये मेरी बात सभी को समझ में आ गई? तो ये फॉर्मूला हमें समझ में आ गया, इलेक्ट्रोवैलेंसी हमें समझ में आ गई बेटा। अब बात करते बेटा हम लोग इनकी प्रॉपर्टीज़ की जल्दी से, और फिर कंडीशन कैसे बनते हैं बेटा, है ना। प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ में बेटा ध्यान रखना, ionic bond is non directional in nature, ionic bond is non directional in nature and it is non rigid as well. Ionic bond is non rigid as well as non directional in nature, ठीक है ना। Ionic bond is non directional as well as non rigid in nature, hence ionic compounds do not show, ionic compound do not show isomerism, है ना। नॉन डायरेक्शनल नेचर, क्योंकि आइसोमेरिज्म शो करने के लिए बेटा एक डायरेक्शन होनी चाहिए ना, दे डू नॉट शो क्या, आइसोमेरिज्म, ठीक है ना। Second, they are, they are crystalline solid at room temperature, है ना, they are crystalline solid at room temperature, just rough idea होना चाहिए बेटा, है ना। They are crystalline solid at room temperature, ठीक है ना। ये एक रूम टेम्परेचर क्रिस्टलाइन सॉलिड के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं बेटा। They are hard and brittle in nature, they are hard and brittle in nature. ये हार्ड भी है बेटा, ब्रिटल भी है। क्या मीनिंग है बेटा, ये लैटिस के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं बेटा ना, प्लस माइनस, जो आप सॉलिड स्टेट में पढ़ते भी हो, माइनस प्लस माइनस। अगर मैं एक लेयर के ऊपर फोर्स लगा देता हूँ बेटा, तो उसके बाद सिचुएशन ऐसी हो जाएगी, ठीक है ना, प्लस माइनस और प्लस, ठीक है। और नीचे आपका ऊपर वाली लेयर के ऊपर फोर्स लगाया था बेटा, ये खसक गया, खसक गया ऊपर वाली लेयर, तो प्लस प्लस माइनस माइनस। अब पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस के बीच में क्या होता है बेटा, रिपल्शन। इस रिपल्शन की वजह से, ठीक है ना, आसानी से टूट जाते हैं। तो ये they are hard and brittle in nature, ठीक है ना। फोर्थ पॉइंट हम लोग क्या बोल सकते हैं बेटा कि ये हमेशा कौन सी रिएक्शन देते हैं बेटा, ionic reaction. They always give कौन सी रिएक्शन बेटा, ionic reaction which are very fast. They give ionic reactions which are very fast बेटा। फिफ्थ पॉइंट बोल सकते हैं बेटा सॉल्युबिलिटी के बारे में, हमें पता है लाइक डिजॉल्व्स लाइक, तो ये पोलर कंपाउंड है बेटा, तो ये हमेशा डिजॉल्व होने चाहिए कौन से सॉल्वेंट बेटा, पोलर सॉल्वेंट, ठीक ना। ये पोलर कंपाउंड है बेटा क्योंकि इनमें प्लस माइनस चार्ज एग्जिस्ट कर रहा है, that's why ionic compounds are soluble in किसमें, polar solvent, they are soluble in polar solvent, ठीक है ना। सिक्स पॉइंट अगर हम बात करें बेटा मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की, सिंस ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है रूम टेम्परेचर पर, इसलिए इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कंपेरेटिवली हाई होते हैं। दे हैव वेरी, है ना, जनरली हम बोलने के लिए वेरी वर्ड भी यूज करते हैं बेटा, they have very high melting and boiling point, ठीक है। सेवन पॉइंट हम लोग बोल सकते हैं बेटा कंडक्टिविटी, है ना, they are good conductor of electricity, they are good conductor of electricity in molten और एक्वस फेस। एक एक चीज देखो, हमें छोटी छोटी चीजें पता होनी चाहिए। They are good conductor of electricity in molten और एक्वस फेस, ठीक है ना, क्योंकि मोल्टन और एक्वस फेस में ions are free to move but they do not conduct electricity in solid form, क्योंकि सॉलिड फॉर्म में उनका लैटिस जो बना हुआ बेटा आयंस मूव नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है इन्फॉर्मेशन। और मोल्टन फॉर्म की कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है किससे बेटा, एक्वस फॉर्म से। इनके मोल्टन फॉर्म की कंडक्टिविटी ज़्यादा है इनके कौन से फॉर्म से बेटा, एक्वस फॉर्म से। क्यों? क्योंकि एक्वस फॉर्म में पानी आने से आयंस रिलेटिवली थोड़े हैवी और मोटे हो जाते हैं बेटा, उस वजह से कंडक्टिविटी थोड़ी सी कम हो जाती है। आ रही बात समझ में? हाँ। अब यहीं पर देखिए एडवांस, मतलब एडवांस लेवल तो नहीं बोले बेटा, कभी कभी neet में भी थोड़ा सा अपर लेवल का क्वेश्चन पूछ ले। Ionic compounds also conduct electricity in solid state. Ionic compounds can also conduct electricity in solid state. अब आप बोलोगे सर सॉलिड स्टेट में कैसे ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं भैया? सॉलिड स्टेट में कर सकते हैं बेटा अगर क्रिस्टल में डिफेक्ट आ जाए। एक पूरा चैप्टर आपको पता है सॉलिड स्टेट जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो सॉलिड स्टेट चैप्टर में होता ही ये बेटा, ठीक है ना। जब हम डिफेक्ट्स पढ़ते हैं, डिफेक्ट्स की वजह से, अब NaCl का क्रिस्टल है बेटा, उसमें डिफेक्ट आ गया, शॉटकी डिफेक्ट आ जाए, फ्रैंकल डिफेक्ट आ जाए, metal excess defect due to anion vacancy आ जाए, कैसे भी डिफेक्ट जो भी आ रहे हैं ना, हालांकि NaCl में फ्रैंकल तो नहीं आता है, शॉटकी आता है बेटा, और metal excess defect due to anion vacancy आता है। मैं आगे के चैप्टर्स की भी बातें करूंगा बेटा, मैं चीज़ों को लिंक करते हुए पढ़ाऊंगा ताकि आपको चीज़ें जल्दी से जल्दी समझ में आए, ठीक है, जल्दी से जल्दी, और आपको एक लिंकिंग की हैबिट मिले बेटा, कि एक ऐसा नहीं कि हम आयनिक बॉन्ड पढ़ रहे हो तो बस फॉर्मूले लिखे ख़त्म कर दिया बेटा। इस तरह से चीज़ों को लिंक करिए कि आपके कॉन्सेप्ट ज़्यादा बेटर वे में डेवलप हो, ठीक है। तो क्रिस्टल डिफेक्ट की वजह से ये कंडक्टिविटी सॉलिड फॉर्म में भी शो कर सकते हैं बेटा, ठीक है ना। और एट्थ पॉइंट हम लोग बोल सकते हैं बेटा, ये आइसोमेरिज्म तो नहीं शो करते बट ये आइसोमॉर्फिज्म शो करते हैं, है ना। अब आप बोलोगे सर ये क्या है, आइसोमॉर्फिज्म क्या भला है? आइसो का मतलब है बेटा सेम, मॉर्फिज्म, मॉर्फ मतलब होता है रूप, जैसे आपने सॉलिड स्टेट में टर्म सुना होगा बेटा एमॉर्फस, एमॉर्फस का मतलब है बेटा क्या, जिसका कोई रूप नहीं हो, ठीक है। एमॉर्फस का मतलब है जिसका कोई रूप नहीं हो, और आइसोमॉर्फस का मतलब है बेटा दो अलग अलग कंपाउंड जिसके रूप सेम हो, लाइक NaCl और MgO, है ना। कंडीशंस होती हैं बट उतना डेप्थ में हम नहीं जाएंगे, बस ऐसे मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ। सॉलिड स्टेट में आपको पता होगा NaCl और MgO दोनों की स्ट्रक्चर सेम होती है, दोनों की स्ट्रक्चर सेम होती है, दोनों आइसोमॉर्फस है, है ना। बाइनरी सॉल्ट्स के लिए रूल ही अगर आप समझना चाहो कि सर कैसे शो करेंगे आइसोमॉर्फिज्म, तो रूल है बेटा पहला कि कंपाउंड का फॉर्मूला टाइप सेम होना चाहिए, ये भी ए बी टाइप का, ये भी ए बी टाइप का है, कैटायन एनायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपका सेम होना चाहिए, ठीक है। इतनी पॉइंट्स हमें पता होना चाहिए बेटा। अब है बेटा एक लास्ट चीज़ और फिर हम कोवेलेंट बॉन्ड को समझें। लास्ट चीज़ है बेटा conditions for the formation of ionic bond, है ना। क्या क्या कंडीशंस है आखिर, हालांकि मैंने कंडीशंस पहले ही लिखवा दी थी बेटा, जब मैंने बॉन्ड्स का क्लासीफाई करा था तभी मैंने कंडीशंस लिखा दी थी आपको। एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होना चाहिए बेटा, दूसरे की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होना चाहिए, है ना। बट तब भी आप जल्दी से हेडिंग डालो, conditions for the formation of ionic bond, ठीक है। तो देखिए भले टाइम से कोर्स है बेटा, बट तब भी मैं एक एक चीज़ को पूरा आपको प्रॉपरली समझाते हुए चल रहा हूँ। I hope मज़ा भी आ रहा होगा, समझ में भी आ रहा होगा। Conditions for the formation of ionic bond, पहला बेटा, ठीक है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस। आपने periodic table, periodic properties I hope पढ़ ली होगी बेटा। तो उसमें हम हैनी स्मिथ इक्वेशन से परसेंट आयोनिक कैरेक्टर निकालते हैं, हैनी स्मिथ इक्वेशन से हम परसेंट आयोनिक कैरेक्टर निकालते हैं बेटा, ठीक है ना। और वहाँ पर हमें पता है कि 50% आयोनिक कैरेक्टर के लिए, है ना, 50% आयोनिक कैरेक्टर के लिए जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होना चाहिए वो 2.1। और हमारे पास ये भी रूल है बेटा कि अगर परसेंट आयनिक कैरेक्टर 50% से ज़्यादा हो तो ही हम उस बॉन्ड को आयनिक बॉन्ड बोलेंगे। तो इनडायरेक्टली हम बोल सकते हैं बेटा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 2.1 या उससे ज़्यादा होना चाहिए। और इसीलिए एक अच्छा, एक अच्छा जो आयनिक बॉन्ड है बेटा वो अगर हम ग्रुप वाइज बात करें तो ग्रुप 1 2 3, और उधर बात करें बेटा तो ग्रुप 15, 16 और 17, है ना। ग्रुप 1 मतलब एल्कली मेटल, 2 मतलब एल्कलाइन अर्थ मेटल, और 3 में तो नॉर्मली एल्यूमिनियम ही आता है ज़्यादातर। और उधर 15 मतलब नाइट्रोजन फैमिली, 16 मतलब ऑक्सीजन फैमिली, 17 मतलब आपका हैलोजन फैमिली, ठीक है ना। और इनमें भी अगर सबसे अच्छा पूछे कि सबसे अच्छा कौन सा बॉन्ड होगा बेटा, सबसे अच्छा आयनिक बॉन्ड, तो 1 और 17 वाला। आ रही मेरी बात समझ में? तो इस तरह के भी ये सब जो भी चीज़ें बता रहा हूँ बेटा सब क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन है आपके, कोई भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना। सेकेंड बेटा अगर हम, है ना, कंडीशंस को इसको पढ़ाने के लिए कई teachers energy terms involve in the formation of ionic bond वो भी बोलते हैं। तो सेकेंड है बेटा एनर्जी टर्म्स कौन सी इन्वॉल्व है, कैटायन का बनना, ए से ए प्लस का बनना। ऑब्वियसली इसमें एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, है ना, कि रिलीज होगी, रिक्वायर्ड। कौन सी एनर्जी है बेटा ये, आयनाइजेशन एनर्जी। तो सेकेंड टर्म यही हमारा कि हमारे, है ना, सब्सटेंस की आयोनाइजेशन एनर्जी लो होनी चाहिए, ठीक है। तीसरी टर्म बेटा अगर हम बात करें सी एल, मतलब बी लिख देता हूँ मैं तो, बी से बी माइनस का बनना, बी से क्या बनना बेटा, बी माइनस, इसमें एनर्जी रिलीज होगी कि रिक्वायर्ड होगी बेटा, है ना। इसमें नॉर्मली तो एनर्जी रिलीज होती है, वो आर ई क्यू है ना, आप बोलोगे नहीं तो सर डॉक्टर तो हम बनने जा रहे हो, राइटिंग तो आपकी हमसे भी बेकार है ना। एक अच्छे डॉक्टर की निशानी होती है ना बेटा, राइटिंग बेकार हो, तो ये आर ई क्यू था रिक्वायर्ड, और इसमें रिलीज का आर ई एल है बेटा। और कौन सी एनर्जी है ये, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है ना। तो ये रिलीज है इसलिए थोड़ी सी हाई होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर हाई क्यों, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ बेटा, क्या बता चुका हूँ कि बॉन्ड फॉर्मेशन में हमेशा एनर्जी रिलीज होनी चाहिए, नहीं तो बॉन्ड का कोई मीनिंग ही नहीं हुआ, ठीक है ना। और चौथी इसको मैं, है ना, मैंने अभी बोला कि कई teacher energy terms involve in the ionic bond formation भी के टर्म्स में भी पढ़ाते हैं, कई कंडीशन में भी पढ़ाते हैं बेटा, और मैं तो साइंटिफिक वे में समझा रहा हूँ एक एक चीज़। तीसरी है बेटा कि जब ये ए प्लस गैस और बी माइनस गैस बने हैं, इनसे जब ए बी बनता है बेटा, इस प्रोसेस में भी ए बी सॉलिड बनता है, इस प्रोसेस में भी एनर्जी रिलीज होती है बेटा, और उस एनर्जी को बोलते हैं क्या बेटा, लैटिस एनर्जी। इस प्रोसेस में भी एनर्जी रिलीज होती है, उस एनर्जी को हम बुलाते हैं कौन सी एनर्जी बेटा, lattice energy. That energy is known as lattice energy. इस प्रोसेस में भी एनर्जी रिलीज होती है, उससे आप बुलाते हो बेटा लैटिस एनर्जी, ठीक है ना। क्योंकि अभी मैंने बोला आयनिक कंपाउंड लैटिस बनाते हैं बेटा, ये कोई मॉलिक्यूल नहीं बनाते हैं। और what is the meaning of lattice, repetition of repetition of units in a regular manner is known as lattice, है ना। रिपीटेशन ऑफ यूनिट मतलब ये जो प्लस माइनस है बेटा, हम मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हम सब चीज़ें पढ़े हुए हैं बेटा, हम थोड़ा फास्ट काम कर रहे हैं, हालांकि तब भी मैं स्लो ही हूँ बेटा, फास्ट होते हुए भी मैं स्लो हूँ, क्योंकि मुझे आज काफ़ी चीज़ें बतानी थी और अभी हम आयनिक बॉन्ड पे ही चल रहे हैं। तो प्लस माइनस जो है बेटा, जो केटाइन एनाइन बना है, अब आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक से पता है बेटा, मैंने यहाँ प्लस चार्ज रख लिया, तो ये प्लस चार्ज इस पूरे कमरे में, चलो बोर्ड की बात करें, कमरे तक छोड़ो, इस पूरे बोर्ड पर जहाँ कहीं भी नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होगा उसे क्या करेगा, जहाँ कहीं भी नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होगा बेटा उसे वो अपनी तरफ क्या कर लेगा बेटा, अट्रैक्ट कर लेगा, उसे वो अपनी तरफ क्या करेगा बेटा, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। इसीलिए अगर आपको सॉलिड स्टेट से भी मैं थोड़ा थोड़ा समझाते चलूँ तो हम बोलते हैं बेटा कि एक एन ए प्लस छः क्लोराइड से सराउंडेड होता है, एक लेफ्ट में, एक राइट में, एक आगे, एक पीछे, एक ऊपर, एक नीचे, ठीक है। तो ये ऐसे लैटिस बनता चले जाता है बेटा, प्लस माइनस प्लस माइनस का, और ऊपर नीचे सब जगह से रिपीट होगा, इसे हम बोलते हैं repetition of units in a regular manner is known as is known as क्या बेटा, lattice. Repetition of units in a regular manner is known as lattice. ये लैटिस बनता है बेटा, इसी इस प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होती है बेटा वो लैटिस एनर्जी, ठीक है ना। इस प्रोसेस में जो एनर्जी रिलीज होती है लैटिस एनर्जी, इसी वजह से देखो एक्चुअली तो ये दोनों गैस के फॉर्म में थे बेटा, ये भी गैस ये भी गैस, तो कायदे से तो ए बी गैस बनना चाहिए था ना, कायदे से तो ए बी गैस बनना चाहिए था, आप लोगों ने शायद साइंटिफिकली कभी सोचा ही नहीं होगा। तो ए बी गैस क्यों नहीं बना भैया, ए बी सॉलिड क्यों बना है? क्योंकि अगर ए बी गैस बनता बेटा तो उस प्रोसेस में उतनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज नहीं होती, वो हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट को कंपेंसेट ही नहीं कर पाता और एनर्जी रिलीज मज़ेदार नहीं होती तो बॉन्ड फॉर्मेशन ही नहीं होता, है ना। ए बी सॉलिड बना तो tremendous amount of energy release होती है, जिसे हम लैटिस एनर्जी बोलते हैं। मतलब हमने बोला है इसीलिए ग्रुप वन और ग्रुप सेवनटीन में सबसे अच्छा आयनिक बॉन्ड बनता है बेटा। क्यों? आयनाइजेशन एनर्जी ग्रुप वन की सबसे छोटी है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पूरे पीरियोडिक में ग्रुप सेवनटीन की सबसे ज़्यादा है, और लैटिस में तो एनर्जी हमेशा रिलीज होनी चाहिए बेटा। एक लास्ट क्वेश्चन और आयनिक बॉन्ड पे समाप्ति करके कोवालेंट पे आगे बढ़े बेटा। हमसे बोल सकता है एमजीओ सॉलिड का फॉर्मेशन क्यों हो रहा है, है ना। मैंने क्या बोला बेटा, अगर, अगर मेरा चैप्टर में फिजिकल का पढ़ा हो रहा था बेटा तो मैं भी साथ साथ क्वेश्चंस आपको एंड में प्रैक्टिस कराता, बट बॉन्डिंग में थ्योरेटिकल चीज़ें हैं बेटा, वो थ्योरी मैं आपको इतनी शानदार पढ़ाऊंगा कि आपसे हर क्वेश्चन खुद बनेगा। एमजीओ सॉलिड की अगर मैं बात करता हूँ आपसे कि एमजीओ सॉलिड, एमजीओ सॉलिड ये कैसे बन गया भैया, क्योंकि इसमें तो एम जी प्लस टू का बनना, M G plus two gas का बनना, it is highly endothermic process. I hope आप सभी को पता होगा ना, जिसमें भी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है बेटा उसे एंडो बोलते हैं। तो ये भी एंडो है बेटा, ऑक्साइड का बनना भी एंडो है, आप सभी को पता होगा बेटा। ओ से ओ माइनस का बनना, इसमें तो एनर्जी रिलीज होती है बेटा, बट बॉन्डिंग, बॉन्डिंग कह रहा हूँ सॉरी बेटा, पीरियोडिक में ये सब चीज़ें आप पढ़ चुके हो, बट ओ माइनस टू का बनना, बट ओ माइनस टू का बनना, उसमें तो एनर्जी क्या होती है बेटा, एब्जॉर्ब हो जाती है। तो ये भी एंडो है, ये भी एंडो है, उसके बावजूद भी एमजीओ सॉलिड कैसे बना, क्योंकि हमें तो नेट एनर्जी रिलीज करानी है बेटा। उसका रीज़न ही है कि भले यहाँ पर high amount of energy absorb हो चुका है बेटा, बट जब ये दोनों कंबाइन करके एमजीओ का लैटिस बनाते हैं, जब ये दोनों कंबाइन करके एमजीओ का लैटिस बनाते हैं बेटा, तो इस प्रोसेस में tremendous amount of energy release होती है। मतलब इस प्रोसेस की लैटिस एनर्जी वेरी हाई होती है बेटा, और लैटिस एनर्जी हाई होने की वजह से ये प्रोसेस एनर्जेटिकली फेवरेबल हो जाती है। लैटिस एनर्जी हाई होने की वजह से ये प्रोसेस एनर्जेटिकली फेवरेबल हो जाती है, ठीक है ना। तो आई होप इससे बेस्ट आयनिक बॉन्ड का डिस्क्रिप्शन और कुछ नहीं हो सकता बेटा, सब चीज़ें मैंने आपको समझा दी, ठीक है। चलिए let us move to covalent bond. अब कोवालेंट बॉन्ड तो है ना महान है बेटा, क्योंकि इसकी तो खूब सारी थ्योरीज हैं। अभी तो जस्ट मुझे केवल फॉर्मेशन बनाना बताना है कि होता क्या है। तो कोवालेंट बॉन्ड, ताकि पहले हम एक बार तीनों बॉन्ड को समझ ले बेटा, फिर हम लोग थ्योरीज ऑफ कोवालेंट बॉन्ड पे चलेंगे। तो कोवालेंट बॉन्ड में लिख लेना जल्दी से बेटा, bond form by sharing of electron, bond form by sharing of electron is known as covalent bond. Bond form by sharing of electron is known as covalent bond. Bond form by sharing of electron, जो बॉन्ड शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है बेटा, जो बॉन्ड शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है, ठीक है ना, उसे हम बुलाते हैं कौन सा बॉन्ड, कोवालेंट बॉन्ड, ठीक है। लाइक ए और बी दोनों ने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन लाके शेयर करा, एक को मैं डॉट से दिखा दे रहा हूँ, एक को क्रॉस से, तो इसे हम एस सी बी बोलते हैं बेटा, सिंगल कोवालेंट बॉन्ड, ठीक है ना। अगर ए और बी दो दो इलेक्ट्रॉन से बॉन्ड बना रहे, ये भी अपने दो इलेक्ट्रॉन लाया, ये भी दो इलेक्ट्रॉन लाया, ये सब कर क्यों रहे बेटा, ताकि इनका, ठीक है ना, मैं बता ही चुका हूँ, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, उस पर हम आई रहे। इससे हम डी सी बी बुलाएंगे बेटा, डबल कोवालेंट बॉन्ड, ठीक है ना। और अगर ए अपने तीन इलेक्ट्रॉन लाया, अपने आप को स्टेबल बनाने के लिए बोले, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, बी भी अपने तीन इलेक्ट्रॉन लाया, तो इससे हम ट्रिपल कोवालेंट बॉन्ड बोलेंगे, ठीक है ना। एग्जाम्पल्स आपको बता ही दूँ, एच और एच, एच टू में एच और एच के बीच में सिंगल बॉन्ड है बेटा। ओ टू की बात करें तो ओ और ओ के बीच में डबल बॉन्ड है। एन टू की बात करें बेटा तो एन और एन के बीच में कौन सा बॉन्ड है बेटा, ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। अब यहाँ पर bond form by sharing of electron is known as covalent bond. Sharing से बनता है बेटा single bond, double bond, triple bond. क्या सर चार बॉन्ड नहीं हो सकते हैं बेटा? हो सकते हैं, एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल तो नहीं बोले बेटा, बनते हैं, रेयर केस है, वो बाद में हम बात करेंगे जब हम डेल्टा बॉन्ड की बात करें। अभी नॉर्मल अगर हम कोवालेंट बॉन्ड की बात कर रहे हैं, सिग्मा और पाई बॉन्ड जो नाम आपने शायद सुन रखा होगा, वो तीन बॉन्ड तक ही मैक्सिमम हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इसमें कुछ पॉइंट लिख लो बेटा जल्दी से। पहला, it is form by combination of half filled atomic orbital, है ना, क्योंकि ये सब टर्म्स हमें नेक्स्ट सेशन में तो लेनी है, अभी से सुनते चलें। Covalent bond is form by combination of half filled atomic orbital, first. Second point बेटा, कितने कोवालेंट बॉन्ड बनेंगे, number of covalent bond formed. अगर हमसे पूछे कितने कोवालेंट बॉन्ड बनेंगे, number of covalent bond formed अगर पूछता है बेटा, तो it is equals to number of unpaired electron, it is equals to, it is equals to number of, it is equals to number of unpaired electron in ground state और एक्साइटेड स्टेट, है ना। ये टर्म्स आपकी सुनी हुई होंगी, ground state and excited state. It is equals to number of unpaired electron, it is equals to number of unpaired electron in ground state और एक्साइटेड स्टेट, है ना। अब यहीं से बेटा ग्राउंड स्टेट या एक्साइटेड स्टेट क्या होती है, लिख जल्दी से लिखो। ग्राउंड स्टेट आई होप सभी का सुना हुआ होगा। लोएस्ट एनर्जी स्टेट को हम बुलाते हैं क्या बेटा, ग्राउंड स्टेट, है ना। लोएस्ट एनर्जी स्टेट को हम बुलाते हैं क्या, ग्राउंड स्टेट। तो तीसरी टर्म आप ग्राउंड स्टेट ही लिखो बेटा कि lowest energy state is known as ground state, ठीक है ना। Lowest energy state is known as ground state, ठीक है। तीसरी टर्म है हमारा ग्राउंड स्टेट। जल्दी से इसमें लिख लो बेटा, lowest energy state is known as क्या आपका, ग्राउंड स्टेट। एक्साइटेड स्टेट में लिखना है बेटा, फोर्थ टर्म हमारा एक्साइटेड स्टेट। ये सब टर्म्स पता होना चाहिए बेटा कोवालेंट बॉन्ड के लिए, है ना। और आगे पता पड़े पीछे पता पड़े, जितनी बार सुनेंगे उतना मजा आइए। एक्साइटेड स्टेट में लिखना है ना कि क्या है हमारा? High energy state other than ground state, energy state other than क्या आपका ground state, energy state other than ground state के अलावा जो है उसे हम लोग एक्साइटेड स्टेट बोलते हैं बेटा, या दूसरे वर्ड्स में और करके लिखना है बेटा, energy state in which paired electron becomes unpaired, energy state in which paired electron becomes unpaired, जिसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन बेटा अनपेयर्ड हो जाए उस स्टेट को जिसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो, अनपेयर्ड। मान लीजिए ऐसा है, ठीक है ना, और ये आपका ऐसा हो जाए आगे की किसी ऑर्बिटल में, ये पेयर्ड थे बेटा, इसको हम पेयर्ड बुलाते हैं बेटा और इसको अनपेयर्ड, ठीक है। आ रही मेरी बात समझ में? इसी तरीके से फिफ्थ स्टेप लिखना, ये सब चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी बेटा, है ना। Type of electron pair, type of electron pair, जब हम आगे वीबीटी, विस्पर थ्योरी सब पढ़ेंगे बेटा तो इनमें सब में ज़रूरत पड़ती है ना। हमारे पास दो तरह के इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं बेटा। पहले टाइप का इलेक्ट्रॉन पेयर है bonded pair of electron, bonded pair जिसे हम लोग आगे बीपी बोलेंगे। बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है बेटा जिसने बॉन्ड बना लिया है ना। बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब which participate in the process of bond formation, जो बॉन्ड फॉर्मेशन में जा चुका है बेटा, ठीक है ना। और सेकंड होता है बेटा आपका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसे हम एलपी लिखेंगे, है ना। Second one is our lone pair of electron which does not participate in the process of क्या आपका बॉन्ड फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन पेयर आज से ही आपको पता होना चाहिए, जैसे ए और बी के बीच में सिंगल बॉन्ड है बेटा। इसके बाद मान लीजिए इस तरह से इस जो हम दिखाते हैं बेटा, जो हम लुईस स्ट्रक्चर्स बनाते भी हैं, आप सभी को पता होगा। तो ये इस तरह से अगर हम शो कर रहे हैं बेटा, तो ये तो है बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना, बीपी, और ये है आपका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना। इनफैक्ट शॉर्ट स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं तो ये सब एलपी है। तो ये सब टर्म्स छोटी छोटी हमें कोवालेंट टर्म्स बॉन्ड के रिस्पेक्ट में पता होना चाहिए बेटा। और सिक्स तो लास्ट टर्म है आपका बेटा कोवेलेंसी, ठीक है ना। आपने वहाँ इलेक्ट्रोवैलेंसी बोली थी बेटा, यहाँ हम बोलेंगे क्या बेटा कोवेलेंसी। और कोवेलेंसी में जल्दी से लिखना, क्या लिखना बेटा, total number of bonds, total number of bonds formed by an element is known as its, total number of covalent bonds formed by an element is known as its covalency. Total number of covalent bonds formed by an element is known as its covalency. एक एलिमेंट टोटल कितने कोवालेंट बॉन्ड बना रहा है बेटा, वो उसकी कोवेलेंसी कहलाती है, ठीक है। लाइक अगर हम यहाँ बोले एच टू की कोवेलेंसी तो वन, ओ टू की कोवेलेंसी यहाँ पूछूँ टू, नाइट्रोजन की कोवेलेंसी इस कंपाउंड में पूछूँ बेटा थ्री, सी एच फोर में है ना, सबकी स्ट्रक्चर हम बनाएंगे, सी एच फोर में कार्बन की कोवेलेंसी पूछूँ तो फोर, सी ओ टू मैं पूछूं बेटा O double bond C double bond O, तो इसमें भी कार्बन की कोवैलेंसी कितनी है बेटा, फोर है ना। ऑक्सीडेशन नंबर एक अलग चीज़ होती है बेटा, हालांकि उसकी मुझे ना, नाम लेना ही नहीं चाहिए था यहाँ, बट मैंने बोला है बेटा कि हम साइंटिफिक वे में चैप्टर्स को पढ़ेंगे बेटा, और मैं इधर की चीज़ उधर लिंक करते हुए आपको समझाऊंगा ताकि आपको मजा आए। सी एच फोर में ऑक्सीडेशन नंबर है माइनस फोर, जबकि कार्बन की, जबकि सी ओ टू में प्लस फोर। इतना उम्मीद मैं करता हूँ कि आप रिपीटर हो बेटा, तो इतना पता ही होगा आपको, ठीक है ना। ऑक्सीडेशन नंबर निकालना आती होगी। तो ऑक्सीडेशन नंबर और वैलेंसी में यही फ़र्क है बेटा। ऑक्सीडेशन नंबर जो होती है बेटा वो पॉजिटिव नेगेटिव जीरो कुछ भी हो सकती है, जबकि वैलेंसी एक नंबर होती है बेटा, वैलेंसी एक नंबर होती है, ठीक है। This terms we should be familiar, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बेटा इनकी प्रॉपर्टीज। यहाँ चलो पहले हम लोग कोऑर्डिनेट बॉन्ड की भी बात कर ही लेते हैं बेटा, फिर करते हैं बात प्रॉपर्टीज की, क्योंकि coordinate bond is nothing but a special case of इसका कोवालेंट बॉन्ड। पहले आपको तीनों बॉन्ड्स पता पड़ जाए, ठीक है ना। आप बोलोगे सर आपने आयनिक थोड़ा ज़्यादा पढ़ाया, कोवालेंट थोड़ा कम पढ़ाया बेटा, क्योंकि अब तो पूरा कोवालेंट कोवालेंट ही चलेगा बेटा। कोवालेंट बॉन्ड्स की there are so many theories, है ना, आपने नाम तो सुन रखा होगा, ठीक है ना। लुईस ऑक्टेट थ्योरी, ठीक है, valence bond theory, hybridization, valence shell electron pair repulsion theory, molecular orbital theory. तो इन सब में तो अभी हमें आना है बेटा, अभी तो हमने केवल एक चालू करा है कोवालेंट बॉन्ड, तो इसीलिए मैं पहले यहीं कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी बता दे रहा हूँ। कोऑर्डिनेट बॉन्ड, कोवालेंट बॉन्ड में क्या होता है, bond form by sharing of electron. जैसे ये जो इलेक्ट्रॉन बना था बेटा, इसमें एक इलेक्ट्रॉन अपना ए लेके आया, एक बी लेके आया, इसमें दो इलेक्ट्रॉन ए लेके आया बेटा, दो बी लेके आया। यहाँ क्या हुआ बेटा, तीन इलेक्ट्रॉन ए लेके आया, फिर ये तीन इलेक्ट्रॉन लेके आया, इस तरह से बना। बट कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होता है बेटा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में ए, ठीक है ना, अपना पूरा लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लेके आता है, इसलिए मैंने पहले वो बताई बेटा। और बी के पास, बी के पास, ठीक है ना, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं लेके आता। एक कोवालेंट बॉन्ड के लिए हमारे पास है ना, for one covalent bond, one covalent bond is form by two electron. ये तो इतना तो समझ में आ गया होगा बेटा, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन है, चार छः, ऐसे सब neet में कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है बेटा, इलेक्ट्रॉन बताओ, ये बताओ, फलाना ढिमका कुछ भी, ठीक है ना। तो एक कोवालेंट बॉन्ड से दो इलेक्ट्रॉन मतलब, और दो इलेक्ट्रॉन कितने ऑर्बिटल में आते हैं बेटा, एक ऑर्बिटल में। आ रही मेरी बात समझ में? मतलब यहाँ से हमें एक शिक्षा मिल रही है बेटा कि नंबर ऑफ कोवालेंट बॉन्ड, उतने ही कोवालेंट बॉन्ड बनेंगे बेटा जितने हमारे पास नंबर ऑफ क्या होंगे बेटा, ऑर्बिटल्स, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स, ठीक है ना। अब वो हाफ फील्ड हो, फुली फील्ड हो, ठीक है ना, फुली फील्ड में तो बन ही नहीं सकता है, ठीक है ना, हाफ फील्ड बोल सकते हैं, तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स हम लोग बोल सकते हैं बेटा, ठीक है ना।
वैकेंट ऑर्बिटल भी हो सकते हैं। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, ये पूरे दो इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है, ठीक है, और बी अपना खाली हाथ आ रहा है, दोनों मिलकर, है ना, ए से बी इस तरह को हम डिनोट करते हैं, है ना। कोऑर्डिनेट बॉन्ड अगर डेफिनेशन लिखना चाहो तो लिख लो बेटा, it is a special bond in which in which for bond formation to ना two electrons are given by one element, है ना, that is lone pair of electron donated by one element while other element accepts lone pair of electron, ठीक है ना। कोवालेंट बॉन्ड कोऑर्डिनेट बॉन्ड से बनने के तरीके में डिफरेंट है बेटा। कोवालेंट बॉन्ड कोऑर्डिनेट बॉन्ड से बनने के तरीके में डिफरेंट है, but once it is formed, एक बार बन गया उसके बाद there is no difference between coordinate bond and covalent bond, क्योंकि आजकल जो है बेटा, आजकल हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड को शो ही नहीं करते हैं। आप इसे, है ना, समझने के लिए अभी से सुन लो कैसे हम मान के चलते हैं बेटा, ए ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करा, ठीक है, लूज करा तो ऑब्वियसली उसके ऊपर प्लस चार्ज आ गया, और वो एक इलेक्ट्रॉन बी ने गेन कर लिया बेटा, उसने गेन करा है तो माइनस, अब इसके पास भी इलेक्ट्रॉन आ गया। तो अब हम चाहें तो इनके बीच में एक इलेक्ट्रॉन, अब हम मान के क्या चल रहे हैं बेटा, एक इलेक्ट्रॉन ए लेके आया, एक इलेक्ट्रॉन बी लेके आया, तो इनके बीच में हम मान के चल रहे हैं किसका फॉर्मेशन हो गया बेटा, कौन से बॉन्ड का, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक है ना। ये तब होगा बेटा जब आपके एलिमेंट सेकेंड पीरियड के होंगे, तब होगा जब एलिमेंट सेकेंड पीरियड के होंगे बेटा। अदरवाइज अगर एलिमेंट थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स का है, मतलब ये सीधे सीधे एक शिक्षा समझ लेना बेटा कि coordinate bond is nothing but a special case of covalent bond, जिसमें अगर सेकेंड पीरियड के एलिमेंट हो तो प्लस माइनस से शो करेंगे, और अगर हमारा थर्ड पीरियड का एलिमेंट हो बेटा, थर्ड या ऑनवर्ड्स, तो हम उसे रिप्लेस करते हैं किससे, डबल बॉन्ड से। तब हम उसे रिप्लेस करते थे डबल बॉन्ड से बेटा ना। क्यों, अभी मैं लुईस थ्योरी में समझा रहा हूँ आपको। अब यहीं से मैं एक शिक्षा दे दूं बेटा कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने की कंडीशंस क्या होनी चाहिए, है ना, क्योंकि हमारे लिए हर चीज़ वो कंडीशंस के फॉर्म में पूछ सकता है बेटा ना। कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्मेशन की कंडीशन होनी चाहिए, ए जो लोन पेयर लेने वाला है बेटा उसका ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर ये सब टर्म्स क्या है, अभी लुईस ऑक्टेट रूल में समझा रहा हूँ। तो ए जो लोन पेयर डोनर है बेटा, ए को हम लोन पेयर डोनर भी बोलते हैं, ए को हम लोन पेयर डोनर भी बोलते हैं बेटा, और यही कहलाता है लुईस बेस, ये कहलाता है लुईस बेस। जो अपना lone pair of electron donate करता है उसे हम लुईस बेस बोलते हैं बेटा। बी जो आपका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ना, इसे हम लोन पेयर एक्सेप्टर बोलते हैं बेटा, और ये है हमारा लुईस क्या बेटा, एसिड, जिसे हम लोन पेयर एक्सेप्टर बोलते हैं बेटा, ये है लुईस एसिड। इसके लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए बेटा, इसके पास ऑक्टेट भी कंप्लीट होना चाहिए लोन पेयर। बी का ऑक्टेट जो होना चाहिए बेटा इनकम्प्लीट, और साथ ही साथ इसके पास क्या होना चाहिए बेटा, वैकेंट ऑर्बिटल, क्योंकि अभी मैंने बोला एक कोवालेंट बॉन्ड बनने के लिए एक ऑर्बिटल का होना जरूरी है, क्योंकि एक कोवालेंट बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है, अदरवाइज आपका बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होगा, है ना। और यहीं पर एक स्पेशल पॉइंट मैंने नोट आपको लिखा दिया, क्या लिखा दिया नोट कि, क्या नोट लिखा है बेटा जल्दी से बताओ, कि coordinate bond is different in the formation, ठीक है ना, from covalent bond. Coordinate bond is different from covalent bond only in the way of formation, but once formed, ये नोट बना के लिख भी लेना बेटा, but once formed there is no difference between coordinate and covalent bond, but once formed there is no difference between coordinate and covalent bond. एक बार बन गए बेटा उसके बाद दोनों के बीच में कोई भी डिफरेंस होने वाला नहीं है। आई मेरी बात समझ में? ठीक है, तो आज पहला टर्न है बेटा, ठीक है, हो सकता है आपको थोड़ा फास्ट लग रहा हो, बट मेरे हिसाब से जो मुझे टारगेट दिया गया, जो मैंने प्लानिंग करी, उससे मैं थोड़ा पीछे ही चल रहा हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं। पहला टर्न हमें ढंग से एक समझ में आ जाए, फ्रीक्वेंसी मैच करने का समय होता है ना बेटा, वो फ्रीक्वेंसीज मैच हो जाए बेटा। चलो प्रॉपर्टीज़ की बात करें, ठीक है ना। अब ये लुईस एसिड, लुईस बेस, इनके बारे में अभी मैं डेप्थ में और आगे बात करूंगा। हाँ, प्रॉपर्टीज से पहले एक एग्जांपल चलो मैं और बता दूं बेटा, यहीं साइड में एन एच थ्री है जैसे बेटा, ठीक है ना, तो आप देख सकते हो एन एच थ्री में नाइट्रोजन, ठीक है ना, के पास एक लोन पेयर है। अब आप बोलोगे सर ऑक्टेट कंप्लीट, तो यार बेटा आप लोग है ना रिपीटर में हो तो इतने तो मैं बात कर ही सकता हूँ। तीन बॉन्ड बने हैं बेटा नाइट्रोजन के हाइड्रोजन के साथ, इसको हम ऑक्टेट कंप्लीट बोलते हैं, ठीक है ना। तो छः इलेक्ट्रॉन इनकी वजह से तीन बॉन्ड पेयर है बेटा और एक लोन पेयर। ये काउंटिंग वाउंटिंग एंड neet के पेपर में खूब आती कि इस पर्टिकुलर कंपाउंड में बॉन्ड पेयर काउंट करो, इलेक्ट्रॉन पेयर काउंट करो, लोन पेयर काउंट करो, ठीक है ना। इनसे सब ज्योमेट्री सोमेट्रीज पे अफेक्ट पड़ता है जो हमारी थ्योरीज में आएगा, ठीक है। और अगर इसके पास H प्लस आ गया बेटा, अब हाइड्रोजन के पास बेचारे के पास एक इलेक्ट्रॉन थे, किसी निर्दयी आत्मा ने उसका वो एक इलेक्ट्रॉन भी उससे छीन लिया है। हाइड्रोजन के पास बेचारे के पास एक ही इलेक्ट्रॉन था, किसी निर्दयी आत्मा ने उसका वो एक इलेक्ट्रॉन भी छीन लिया है और इसको भटकने के लिए छोड़ दिया है बेटा। किसी निर्दयी आत्मा ने इसका एक इलेक्ट्रॉन भी छीन लिया है और इसे भटकने के लिए छोड़ दिया है। तो ये ऑक्टेट कंप्लीट वाला है बेटा, दिस इज लुईस बेस, ठीक है ना। और इसे भटकने के लिए छोड़ दिया मतलब, और उल्टे कटोरा पकड़ा के बेटा भटकने के लिए छोड़ दिया है। कटोरा पकड़ा के भटकने का मतलब है ना, इसके पास ये लुईस एसिड है बेटा, एक वैकेंट ऑर्बिटल भी है। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर Z कितना होता है बेटा, वन, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुआ कितना बेटा, वन एस वन। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुआ क्या बेटा, वन एस वन। आई मेरी बात समझ में? तो अगर इसका electronic configuration one S one है तो इसका मीनिंग क्या हुआ बेटा, इसका मीनिंग हुआ कि वो एक इलेक्ट्रॉन जाने के बाद इसका ऑर्बिटल खाली है, ठीक है। तो नाइट्रोजन क्या करता है बेटा, नाइट्रोजन अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसे डोनेट करके, ठीक है ना, इस तरह से हम लोग इसे शो करते हैं। और फाइनली आप इसे है ना एन एच फोर प्लस बोलते हो। अभी मैंने बोला है अगर सेकेंड पीरियड का है बेटा तो प्लस और माइनस से, तो आप देखो नाइट्रोजन के ऊपर प्लस चार्ज आ गया, ठीक है। और हाइड्रोजन के ऊपर हाइड्रोजन न्यूट्रल हो गया, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी प्लस था, वो माइनस ना दिख के वो न्यूट्रल हो गया, ये एन एच फोर प्लस का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। इसी तरह से आप एन एच थ्री और बी एफ थ्री की भी बात कर सकते हो, बट ज़्यादा एग्जाम्पल्स मैं अभी नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड को फिर से, है ना, पढ़ाऊंगा एक बार। जब हम बैक बॉन्ड की बात करेंगे तब, तब हम लुईस एसिड लुईस बेस को ढंग से इंट्रोड्यूस करेंगे। आज मैंने केवल नाम बता दिया है। लुईस एसिड जनरल मीनिंग है, आपको तो खैर पता होगा बेटा, तब भी मेरा बोलना फर्ज है। लुईस एसिड का जनरल मीनिंग है ऐसा कोई भी सब्सटेंस जो अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या करता है बेटा, डोनेट। और लुईस बेस का मतलब है ऐसा कोई भी सब्सटेंस जो अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, एक्सेप्ट करेगा। एक्सेप्टर के पास वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए तभी वो एक्सेप्ट कर पाएगा, ठीक है। आ रही मेरी बात समझ में? चलिए तो अब प्रॉपर्टीज़ की बात करें बेटा, आयनिक बॉन्ड से इनकी प्रॉपर्टीज़ थोड़ी सी अलग है, ठीक है ना। पहली प्रॉपर्टी में जनरली लिखना, they are generally, they are generally gas at room temperature. Generally ये कंपाउंड जो होते हैं बेटा ये गैस होते हैं, ठीक है। ज़्यादातर आप देखो H two O two N two F two C L two B R two helium neon argon krypton xenon ऐसे गैस है, है ना। हालांकि हीलियम नियॉन आर्गन क्रिप्टॉन में कोई कोवेलेंट बॉन्ड नहीं है, बट बोलने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। बट लिक्विड्स भी हो सकते हैं बेटा, जैसे एच टू ओ है रूम टेम्परेचर पर लिक्विड है बेटा, एच एफ लिक्विड है, है ना, एन एच थ्री लिक्विड है, लाइक दिस, ठीक है। बट साथ ही साथ ये सॉलिड भी हो सकते हैं बेटा, अगर इनका मोलिकुलर मास बढ़ता जाए तो सॉलिड, बट ये सॉफ्ट सॉलिड होते हैं बेटा, है ना। सॉफ्ट सॉलिड मतलब they can be easily cut with the help of क्या, नाइफ। तो पी फोर हुआ, आयोडीन हुआ, मोलर मास बढ़ने पर, मोलर मास बढ़ने पर ये सॉफ्ट सॉलिड के फॉर्म में होते हैं ना। सेकेंड पॉइंट बेटा, ion covalent bond is directional nature का होता है। Covalent bond is directional in nature. अब डायरेक्शनल इन नेचर का मतलब क्या है बेटा, कि ये जो बॉन्ड होंगे बेटा एक पर्टिकुलर एंगल पर डायरेक्टेड होंगे स्पेस में, स्पेस मतलब थ्री डी में, और जिससे हमारी थ्योरी से अलग अलग जो नेक्स्ट सेशन से हम चालू करेंगे बेटा। आज के सेशन में हमने पूरा एक रफ आइडिया ले लिया है, ठीक है। माइट भी आपके लिए मैं फास्ट हूँ बेटा, बट मैं स्लो हूँ क्योंकि मुझे आधा घंटा स्लो हूँ पूरा, है ना। मुझे लुईस ऑक्टेट रूल भी समझा देना था, फॉर्मल चार्ज भी according to the planner you have seen. तो इसीलिए मैं थोड़ा सा अब रिक्वेस्ट करूँगा कि हम चीज़ों को खूब अच्छे ढंग से समझेंगे, बट थोड़ा सा फास्ट भी करेंगे। आप पढ़ के आएंगे तो आपको और मजा आएगा, ठीक है ना। तो डायरेक्शनल नेचर का है, covalent bond is directional in nature, hence this compound show isomerism, hence this compound show isomerism. Covalent bond is directional in nature, that is bonds are directed at a particular angle, ठीक है ना। Hence this compound can show क्या बेटा, आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म में क्या होता है बेटा, ठीक है ना, बॉन्डिंग पैटर्न ही बदल जाता है ना। लाइक आपका अगर मैं कंपाउंड दे रहा हूँ सी टू एच सिक्स ओ, तो सी टू एच सिक्स ओ बोल रहा हूँ बेटा, तो ये आप ईथर भी बना सकते हो और इसको ही को आप अल्कोहल भी बना सकते हो। तो ये ईथर भी है एज वेल एज अल्कोहल भी है, बहुत पॉसिबिलिटीज आर देयर, ठीक है। तो ये आइसोमेरिज्म को शो करते हैं बेटा। थर्ड, वो आयनिक रिएक्शन दे रहे थे बेटा, ये नॉर्मली देते हैं कौन सी रिएक्शन, मॉलिक्यूलर रिएक्शंस, है ना। Ionic reactions are very fast, जबकि मॉलिक्यूलर रिएक्शंस जो होती हैं बेटा वो मॉडरेट रेट से होती हैं। Ionic reactions are very fast but molecular reactions जो होती हैं बेटा वो मॉडरेट रेट से होती हैं। Molecular reactions takes place at कौन से रेट से बेटा, मॉडरेट रेट, ठीक है ना। फोर्थ पॉइंट, इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है ना, रिलेटिवली लो होता है बेटा, रिलेटिवली, ठीक है ना, एज कंपेयर टू किसके बेटा, आयनिक। कुछ स्पेशल केसेस हैं जिनमें इनका melting point boiling point high हो जाता है। वो तब होता है बेटा जब ये थ्री डायमेंशनल जिएंट नेटवर्क सॉलिड, जब हम सॉलिड स्टेट पढ़ते हैं, मैंने आपसे बोला ही बेटा चीज़ों को लिंक करते हुए पढ़ो मज़ा आएगा, चीज़ों को जितना लिंक करते हुए पढ़ोगे मज़ा आएगा। आप जब सॉलिड स्टेट पढ़ते हो तो उसमें आप चैप्टर चालू करते हैं अमॉर्फस सॉलिड और क्रिस्टलाइन सॉलिड से, और उसके बाद हम बात करते हैं बेटा, है ना, हम वहाँ चैप्टर चालू करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड से, ठीक है ना। उसके बाद क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड के बाद हम सीधे बात कर लेते हैं किसकी, है ना, उसके बाद हम सीधे बात कर लेते हैं किसकी, कि टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड, जिसमें आयनिक सॉलिड होता है जो हमने पढ़ लिया बेटा। सेकंड होता है मेटेलिक सॉलिड जो मेटेलिक बॉन्ड में आएगा। थर्ड होता है कौन से सॉलिड बेटा, ठीक है, कोवालेंट और नेटवर्क सॉलिड, ये वही बात कर रहा हूँ। फोर्थ है मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है ना। कोवालेंट और नेटवर्क सॉलिड और मॉलिक्यूलर सॉलिड एक तरह से दोनों इसी कैटेगरी में कंबाइंड होते हैं बेटा। थ्री डायमेंशनल नेटवर्क सॉलिड कौन कौन से हैं, लाइक ग्रेफाइट हुआ, है ना, लाइक ग्रेफाइट हुआ बेटा, डायमंड हुआ, है ना, सिलिका हुआ, मतलब सिलिका कह रहा हूँ, एस आई ओ टू हुआ, इस तरह से कार्बोरेंडम, एस आई सी, ठीक है ना, इस तरह से इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कंपेरेटिवली क्या होते हैं, हाई होते हैं। अब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जरूर ध्यान रखना बेटा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, a single covalent bond is stronger than ionic bond, है ना, ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान भी रखना आपको। A single covalent bond is stronger than किससे, आयनिक बॉन्ड। एक single covalent bond ionic bond से स्ट्रांग होता है बेटा, बट फिर भी हम बोलते हैं कि आयनिक बॉन्ड के मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई है, ऐसा क्यों? बिकॉज वो लेटिस बना लेते हैं बेटा। ये छोटी छोटी चीज़ें बेटा आपसे कहीं पर भी गड़बड़ करा सकता है, है ना, तो इस पॉइंट को भी नोट बना के जरूर लिखना। A single covalent bond is stronger than ionic bond, a single covalent bond is stronger than ionic bond, but but still ionic bond have high MP and BP because they form lattice. Lattice की वजह से बेटा वो एक लेटिस मतलब जाल बन जाता है, क्योंकि लेटिस एनर्जी का हिंदी में मीनिंग है बेटा जालक ऊर्जा। तो they form a three dimensional lattice, they form a जाल, एक जाल बना लेते हैं, और ऑब्वियसली उस जाल को तोड़ने में, if we have to break that particular lattice, उस जाल को तोड़ने में हमें काफ़ी ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ती है। दैट्स वाई, ठीक है ना, उनके melting point boiling point comparatively क्या हो जाते हैं बेटा, हाई, ठीक है ना। सॉल्युबिलिटी की बात करें बेटा तो they are soluble in non polar solvent. अगर सॉल्युबिलिटी की बात कर रहा हूँ तो दे आर सॉल्युबल इन किसमें बेटा, नॉन पोलर सॉल्वेंट।
ठीक है, अगर हम कंडक्टिविटी की बात करते हैं, if we are talking about conductivity, तो normally they are, normally they are bad conductor of electricity बेटा, normally they are bad conductor of electricity, ठीक है ना। They can conduct electricity, normally तो बैड कंडक्टर है, दे कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है ना। पहला फिनोमेना देखो, we are learning with respect to high level, मतलब थोड़ा सा लेवल तो अच्छा ही रखे बेटा चीज़ें। सेल्फ आयोनाइजेशन, आपको if you remember ionic equilibrium, तो वाटर का सेल्फ आयोनाइजेशन होता है बेटा, ये एच थ्री ओ प्लस और ओ एच माइनस, इस सेल्फ आयोनाइजेशन की वजह से थोड़ा सा इनमें पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आ चुका है बेटा, और अगर पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आ गया है तो अब इनके इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्ट करने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। ऐसे ही अमोनिया के भी लिए we can write N H three plus N H three gives N H four plus plus के आपका ओ एच माइनस, ठीक है ना। तो या तो सेल्फ आयोनाइजेशन हो बेटा या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है ना, या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन हो। लाइक इफ यू रिमेंबर तो graphite is a good conductor of electricity because in graphite each carbon atom is bonded with three other carbon atom, एक फोर्थ इलेक्ट्रॉन फ्री है बेटा, और उस फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से आपका ग्रेफाइट जो है बेटा एक अच्छा ल्यूब्रिकेंट भी है, क्योंकि दो लेयर स्लाइड करती हैं। ये सब हम पढ़ेंगे बेटा प्रॉपर्टीज जब हम ब्लॉक्स में पढ़ेंगे, है ना, बट थोड़ा थोड़ा मैं सुनाते हुए जरूर चलूँगा। तो ग्रेफाइट एक गुड कंडक्टर ऑफ क्या है बेटा, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है ना। तो इस जो प्रॉपर्टीज हमने वहाँ लिखी थी बेटा वही हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आई होप तीनों तरह के बॉन्ड्स आपको क्लियर हो गए कि what is the meaning of ionic bond, what is the meaning of coordinate bond, what is the meaning of covalent bond, ठीक है ना। कोऑर्डिनेट बॉन्ड का थोड़ा सा depth, basically coordinate bond is nothing but a type of covalent bond, it is only different in the way of formation. Once it is formed after that it will be simply treated as covalent bond, but still हम लुईस एसिड लुईस बेस की बात, क्योंकि हम बैक बॉन्ड आपने नाम सुना हो तो back bond is also a coordinate bond बेटा, है ना। तब हम इसे एक बार और थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ेंगे, अभी हमने एक रफ आइडिया लिया है। अब हमारी चीज़ है बेटा जो हम चालू तो कर ही देते हैं, थ्योरीज ऑफ, है ना, theories of covalent bond, covalent bond theories related to covalent bond, जल्दी से लिख लीजिए, हेडिंग डालिए बेटा, theories of covalent bond. Covalent bond से रिलेटेड कौन कौन सी थ्योरीज हैं, ठीक है ना, उसमें नाम को लिख लीजिए बेटा जल्दी से, थ्योरीज ऑफ कोवालेंट बॉन्ड, कौन कौन सी थ्योरीज हमारे लिए कोवालेंट बॉन्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट थ्योरी है आपका, है ना, लुईस ऑक्टेट रूल, है ना, लुईस थ्योरी, और ब्रैकेट में भले आप लिख लो Lewis octet rule, Lewis theory और ब्रैकेट में लिख लो Lewis octet rule. Second theory, नाम तो यहीं पे लिख लो सब, ठीक है ना। Second theory is valence bond theory, VBT, है ना। सेकेंड थ्योरी इज our valence bond theory, VBT, ठीक है। अब ये सब चीज़ें बच्चों जैसे लिखने की ज़रूरत नहीं, मतलब बोर्ड पे मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं, आपको तो नोट्स छोटे शॉर्ट में बनाने बेटा, और अगर मेरा भी स्मार्ट बोर्ड जल्दी मैं प्लानिंग कर रहा हूँ लेने की, तो तब आपको उसमें मज़ा भी आएगा स्मार्ट बोर्ड में। अभी तो ठीक है ग्रीन बोर्ड से थोड़े दिन काम चलाइए बेटा, वी हैव थोड़ा सा अटका हुआ है, माहौल कैसा चल रहा है आपको पता है, ठीक है। थर्ड लिखो बेटा वैलेंस, उसी में valence bond theory second, third लिखो बेटा कि आपका वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के ब्रैकेट में आप लिख सकते हो नीड ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, कि हाइब्रिडाइजेशन की जरूरत क्यों पड़ी। फोर्थ लिख सकते हो आप बेटा क्या, valence shell electron pair repulsion theory, V S V S E P R T, ठीक है। और लास्ट है आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इतनी थ्योरी से बेटा जो हमें सबको डेप्थ में पढ़ना है, और इसमें से सबसे मतलब हमें लुईस ऑक्टेट रूल को समझना, हमें वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को समझना है, हमें नीड ऑफ हाइब्रिडाइजेशन को समझना है, then we have to learn valence shell electron pair repulsion theory, और उसके बाद मुझे समझना है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। पांच थ्योरी से बेटा, ठीक है। इसमें से सबसे सिंपल थ्योरी आपका लुईस ऑक्टेट रूल ही है, जिसमें कुछ भी नहीं है जान, है ना। लुईस ऑक्टेट रूल, इसमें जल्दी से लिख लो बेटा लुईस ऑक्टेट रूल में, ठीक है ना। लुईस बेटा कई जगह काम, काफ़ी जगह लुईस ने हमारा कंट्रीब्यूशन दिया। अभी मैंने जो रब करा है लुईस एसिड बेस आपको बोला ही था, है ना। तो लुईस सबसे पहला साइंटिस्ट था बेटा, वो क्या हुआ सोचता ही रह गया भैया कि आखिर कंपाउंड्स बन क्यों रहे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो खूब सोचता रहा बेटा, है ना। कई आदमी होते हैं ना बेटा, बच्चों जैसे मेरी भी आदत है खूब ज़्यादा सोचने की, मैं सोचता रहता हूँ कि यार आज ये ये पढ़ाऊँगा, आज ऐसा करूँगा, आज ऐसा करूँगा। मतलब in general not only with respect to teaching बेटा, इन जनरल दुनिया के बारे में भी मैं खूब सोचता रहता हूँ, ठीक है ना। कुछ ना कुछ दिमाग में चलता रहता है, अरे और उसने मेरे साथ ऐसा करा वैसा करा। तो लुईस लगातार सोचे जा रहा था कि भैया क्यों बन रहे कंपाउंड, क्यों बन रहे। फाइनली उसने सोचते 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 दिमाग लगाया कि अरे यार उसने देखा हर एलिमेंट का ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है बेटा, <coughs> ठीक है ना, एक्सेप्ट हाइड्रोजन। बार बार मैं बोल रहा हूँ क्योंकि हाइड्रोजन डुप्लेट कंप्लीट करता है, उसी को उसने अपना रूल बना दिया, लुईस थ्योरी बोलो या लुईस ऑक्टेट रूल बोलो, जिसका सिंपल सा बस इतना ही पॉइंट है बेटा, एक ही पॉइंट है, लिख लो कि every element takes part in the bond formation to complete its octet. Every element bracket में एक्सेप्ट हाइड्रोजन बार बार बोल रहा हूँ, will take part in the bond formation to complete its octet, that is to get, है ना, मैंने जो अभी कॉस्ट ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन में बताया था बेटा, उसका रीजन यहाँ से आया है, that is to get, that is to get N S two N P six configuration. Every element, इसको हम ऑक्टेट बोलते हैं बेटा, दो और छः आठ इलेक्ट्रॉन, है ना, दो और छः आठ इलेक्ट्रॉन, इसीलिए हम इसे ऑक्टेट बुला रहे हैं। Every element take, every element takes part in bond formation to complete its क्या बेटा octet. Every element takes part in bond formation to complete its octet because, because noble gases और इनर्ट गैसेस ना, because noble gases और inert gases have N S two N P six configuration, because noble gases और inert gases have N S two N P six configuration, noble gases और inert gases have N S two N P six configuration, है ना, एंड अकॉर्डिंग टू लुईस, है ना, according to Lewis it is stable configuration, है ना, according to Lewis it is stable configuration. तो इस बेसिस पर लुईस ने अपना ये रूल दिया बेटा, जिसे हम लुईस ऑक्टेट रूल बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, एल डी एस हालांकि आजकल तो पूछता भी नहीं, लुईस डॉट स्ट्रक्चर सिंपल सी होती है बेटा, जैसे वाटर की बनाने को बोले, लुईस डॉट स्ट्रक्चर में आपको एक्सेप्ट हाइड्रोजन को छोड़कर, है ना, मैं नेक्स्ट सेशन में तो आपको काफ़ी अच्छी पूरे बॉन्डिंग की सिंगल सेंट्रल एटम की स्ट्रक्चर्स बनाना सिखा दूंगा एक ही टर्न में आपको, और वहीं से आप उनका हाइब्रिडेशन, ठीक है ना, valence shell electron pair repulsion theory, सब चीज़ें मैं अगले टर्न पे आपको एक साइंटिफिक वे में समझाने की कोशिश करूंगा। निवेदन करूंगा कि अगर आप थोड़ा सा पढ़ के आएंगे बेटा तो अगला सेशन आपको ट्रेमेंडसली पूरी बॉन्डिंग को एक साथ, मतलब स्पेशली इन पांचों थ्योरी को एक साथ क्लियर कर देगा, है ना। पढ़ के आना मतलब आपको पता ही है बेटा कि हाइब्रिडाइजेशन हमारे पास है ना, एस पी है, एस पी टू है, एस पी थ्री है, एस पी थ्री डी है, डी एस पी थ्री है, ठीक है ना। एस पी थ्री में आपका जब चार ऑर्बिटल होते हैं तो डी एस पी टू भी हो सकता है, डी थ्री एस भी हो सकता है, S P three D two, D two S P three, S P three D three हमारे काम के जो होने को तो और भी होते हैं, ठीक है ना। Valence shell electron pair repulsion theory में आपको पता है कि अगर हमारे पास, ठीक है ना, अगर हमारे पास टोटल इलेक्ट्रॉन पेयर चार है तो अब उसकी पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या हो सकती है बेटा, तीन बॉन्ड पेयर, चारों बॉन्ड पेयर हो तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, अगर तीन बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर हो पिरामिडल, दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर हो तो आपका वी शेप या एंगुलर शेप, इस तरह। तो ये मुझे लगता है कि आपको आता होगा बेटा, क्योंकि हम एक बार तो पढ़ ही चुके हैं सब चीज़ें, ठीक है। तो अगर हम थोड़ा सा रिवाइज करके आएंगे ना, नेक्स्ट सेशन में मैं आपको तीस चालीस कंपाउंड्स की स्ट्रक्चर बनाना सिखाऊंगा बेटा, धड़ाधड़ धड़ाधड़, मतलब बनाने को खूब बना सकते हैं बेटा, बट I hope बीस पच्चीस से ही ना, तीस चालीस भी ज़्यादा हो जाएंगे, बीस पच्चीस से हम क्लियर कर लेंगे बेटा। उसी में मैं आपको साइंटिफिक वे में सब चीज़ें समझा दूंगा और आपको पक्का मज़ा आएगा, ये मेरा वादा रहा आपसे अगले सेशन में, ठीक है ना। मज़ा तो आज भी आया होगा बेटा, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें क्लियर हुई होंगी, बट अगले सेशन में थोड़ा सा पढ़ के आओगे तो मैं hybridisation, valence shell electron pair repulsion theory, जो पी पाई डी पाई की बॉन्ड से लोन पेयर गिनना, इलेक्ट्रॉन पेयर गिनना, बॉन्ड पेयर गिनना, सब एक साथ उन बीस पच्चीस एग्जाम्पल्स में आपको सिखा दूंगा, ठीक है। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर में बेटा ऑक्टेट कंप्लीट करना होता है, तो इसको आपको दिखाने के लिए कैसे दिखाते हैं, ये बच्चों वाली अप्रोच है बेटा, इसका एक इलेक्ट्रॉन, इसका एक इलेक्ट्रॉन, है ना। ऑक्सीजन के पास छः इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटरमोस्ट शेल में, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन उसका वन एस टू है ना, two S two, two P four है, तो छः इलेक्ट्रॉन में से दो बॉन्ड में गए, तो ये देखो इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया और इसका कंप्लीट हुआ है क्या बेटा, डुप्लेट। बट हमें पता है कि अब ये बच्चों जैसी ऐसी चीज़ें वो बार बार नहीं पूछता है, ठीक है ना। ये है एल डी एस ऑफ किसका, वाटर। बस एक दो एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ कि भैया पता है। अब अगर हमसे इनका एल डी एस पूछे बेटा, किनका, आयनिक कंपाउंड का, जरूरी नहीं कि आपसे एल डी एस हमेशा है ना, जरूरी नहीं आपका हमेशा कि एल डी एस आपका जो है कोवालेंट कंपाउंड का ही पूछे बेटा। <coughs> आयनिक का पूछता है अगर, तो आयनिक के लिए आपको है ना इसे Na प्लस के फॉर्म में शो करना है। अब सोडियम का एटॉमिक नंबर था 11 बेटा, और 11 का मतलब one S two, two S two, two P six, three S one, इसने लूज करा है बेटा, तो अब इसका आउटरमोस्ट शेल में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, वो नहीं दिखाएंगे बेटा। क्लोराइड ने गेन करा है तो इसके आउटरमोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ पर हम इसे 8 के फॉर्म में दिखाएंगे, है ना, यहाँ से किसके फॉर्म में दिखाएंगे बेटा, 8 के फॉर्म में, ठीक है ना। तो इस तरह से आई होप ये आप बना सकते हो बेटा, ठीक है। अब हमसे कभी-कभी क्वेश्चन आता है ना, मैंने बोला ना क्वेश्चन भी कराऊंगा, हमसे कभी-कभी क्वेश्चन आता है करेक्ट एलडीएस को सिलेक्ट करना। तो अगर हमसे खूब सारी स्ट्रक्चर बना के दे दे और है ना क्वेश्चन की लिख के लाया हूँ, उसमें पूछ रहा है करेक्ट लुईस स्ट्रक्चर कौन सा है बेटा, तो रूल लिख लेना है ना, out of given Lewis dot structure, out of given Lewis dot structure that structure will be correct in which octet of each atom out of more than one given Lewis dot structure, ये रूल बना के लिखना है बेटा, out of more than one given Lewis dot structure that structure will be correct in which octet of each atom और मैक्सिमम एटम और मैक्सिमम एटम, अगर सभी का नहीं हो रहा तो मैक्सिमम का है ना, ऑक्टेट ऑफ ईच एटम और maximum atom must be complete, octet of each atom यहाँ तो सभी का हो बेटा और maximum atom must be complete. Like like मैं आपसे अगर एग्जांपल के तौर पे पहला एग्जांपल दूं बेटा ओ थ्री का, कि अगर हमें अलग अलग स्ट्रक्चर बना के दे रहा है O double bond O double bond O, ठीक है ना, लुईस डॉट स्ट्रक्चर में बेटा ऐसे डॉट लोन पेयर से शो होते हैं, ये दिया है ओ डबल बॉन्ड ओ, ठीक है ना, और इसमें आपको दिया है इस तरीके से लोन पेयर, ठीक है ना, इसको प्लस इसको माइनस और 3 इलेक्ट्रॉन पेयर दिखा दिया, और एक स्ट्रक्चर मान लीजिए हमको दे दिए O double bond O O, इस तरह से। हमारी मेरी बात समझ में, ठीक है। तो अब ये स्ट्रक्चर हमें बना के दे दिए हैं बेटा, और हमसे पूछ रहा है इनमें से करेक्ट स्ट्रक्चर कौन सी है, ठीक है ना, हमसे पूछ रहा है इनमें से करेक्ट स्ट्रक्चर कौन सी है, तो हमें देखना ऑक्टेट। अब यहाँ देखें इस एटम का तो ऑक्टेट कंप्लीट है, ठीक है ना, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है बेटा, बट इस वाले के पास 8 और 8, 4 बॉन्ड मतलब 8 इलेक्ट्रॉन प्लस 2, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं बेटा, 10 इलेक्ट्रॉन, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं बेटा, 10 इलेक्ट्रॉन। आ रही मेरी बात समझ में? जो पॉसिबल नहीं है तो गलत है। इधर देखें बेटा, इसका ऑक्टेट कंप्लीट, इसका ऑक्टेट कंप्लीट, ठीक है ना। ध्यान रखना ऑक्सीजन अगर न्यूट्रल होगा तो डबल बॉन्ड बनाता है, ठीक है, न्यूट्रल वाला ऑक्सीजन हमेशा डबल बॉन्ड बनाता है बेटा। चार बॉन्ड ऑक्सीजन कभी बना ही नहीं सकता है। ओ माइनस जो है वो सिंगल बॉन्ड बनाएगा, है ना, ओ माइनस जो है बेटा वो सिंगल बॉन्ड बनाएगा, और ठीक है ना, ओ प्लस अगर आ गया तो वो ट्रिपल बॉन्ड बना सकता है। ऑक्सीजन कभी भी चार बॉन्ड बनाने की अपनी कैपेसिटी नहीं रखता है बेटा, ऑक्सीजन कभी भी अपनी चार बॉन्ड बनाने की कैपेसिटी नहीं रखता है। ये रूल आज से ही ध्यान रख लेना, क्योंकि नेक्स्ट सेशन में बोल ही रहा हूँ मैं आपसे कि मैं आपको स्ट्रक्चर जब बताऊंगा तो ये हमें पता होना चाहिए। तो इस बेसिस पर देखो बेटा ना, ओ माइनस से सिंगल बॉन्ड बनाए, ओ प्लस देख के ही, क्योंकि ये तो अब देखो एक थ्योरी है इसलिए बताना जरूरी है, अदरवाइज इस थ्योरी का एज सच कोई भी यूज़ आगे नहीं है, क्योंकि अब इतनी चीज़ें एडवांस हैं आगे पढ़ने के लिए बेटा, और उसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछने के लिए इतनी सारी चीज़ें हैं कि वो इसमें कोई टाइम खोटी करने वाला आपका नहीं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखने में तो देखो इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट, इसका भी, इसका भी, बट ये सिचुएशन पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है पॉसिबल? क्योंकि इसमें हमने चार्जेस वगैरह को शो नहीं करा है बेटा, ठीक है ना। तो इसलिए इन तीनों में से correct Lewis dot structure first वाली है ना। एक लास्ट क्वेश्चन आज का सेशन का ले रहा हूँ बेटा, एन टू ओ, और नेक्स्ट सेशन में मैंने बोला ये हम लुईस ऑक्टेट रूल के एक्सेप्शंस देखेंगे बेटा, फेल्यूर देखेंगे, फॉर्मल चार्ज को समझेंगे, और उसके बाद खूब सारी स्ट्रक्चर्स में ड्रॉ करवाऊंगा और उस चीज़ को हम वीबीटी में एक्सटेंड करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो अगर आप थोड़ा थोड़ा सा आगे का पढ़ते आएंगे बेटा आपको मजा आएगा। एक लास्ट है, ठीक है ना, स्ट्रक्चर देखो, सही तो मैं तुरंत बना दूंगा, आप बोलोगे सर स्ट्रक्चर्स आप देख के क्यों बना रहे हो, तो सही तो मैं बना दूंगा बेटा, बट ऑप्शंस में जो गिवन होती हैं, ठीक है ना, कि इस तरह से चार स्ट्रक्चर दे दे और पूछे अब सही कौन सी गलत कौन सी बताओ, ठीक है। एन टू ओ की आपको इस तरह से कुछ अलग अलग स्ट्रक्चर दी गई हैं, और इनफैक्ट मैं हर चीज़ में बेटा ना, अपनी हर चीज़ में कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा, रूल्स भी बताते चलूँगा, ठीक है। और लास्ट है D N double bond N double bond O, ठीक है, लाइक दिस। अब ये स्ट्रक्चर्स बनी हुई है बेटा, ठीक है। हमसे बोल रहा है इनमें से करेक्ट लुईस डॉट स्ट्रक्चर बताओ, और आ सकते हैं बेटा, है ना। देखो एग्जाम में मैं नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि हमारे पास इतनी थ्योरी से अभी आगे पढ़ने के लिए कि ज़्यादातर क्वेश्चन हमें पता ही है बेटा, हाइब्रिडाइजेशन या वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्शन या वीबीटी से ही आता है। लुईस से तो आप चांस काफ़ी कम है, बट पता तो होना चाहिए क्योंकि इसी से बेस बनता है। अब चार स्ट्रक्चर बना दिए, बोल रहा है इनमें से करेक्ट लुईस डॉट स्ट्रक्चर, तो रूल मैंने लिखा दिया। आप पहली वाली को देखें बेटा, तो पहली वाली को देखोगे आप तो इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है ना, क्योंकि दो बॉन्ड मतलब चार इलेक्ट्रॉन, इधर दो छः, जो शो करा है बेटा हम उसके रिस्पेक्ट में बात करें। अगली को देखें, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट, तीन बॉन्ड और एक ये, ठीक है ना, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट चार। नाइट्रोजन के लिए भी वही रूल है बेटा, नाइट्रोजन न्यूट्रल होगा तो ट्रिपल बॉन्ड बनाएगा और एन पॉजिटिव बनाता है आपके चार बॉन्ड। ट्रिपल बॉन्ड मतलब तीन बॉन्ड, नंबर वाइज बोलना चाहिए ना, यहाँ पर भी मुझे है ना दो एक और तीन बोलना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि वो हो सकता है डबल बॉन्ड हो बेटा और हो सकता है वो सिंगल बॉन्ड भी हो। लाइक एच टू ओ टू की स्ट्रक्चर आपको पता हो तो ये होती है, लाइक एच टू ओ टू की स्ट्रक्चर हमें पता हो तो ये होती है, ठीक है ना। तो ऐसे ही नाइट्रोजन के लिए या तो तीन बॉन्ड है बेटा या चार बॉन्ड है, ठीक है ना। नाइट्रोजन के लिए या तीन बॉन्ड है, चार बॉन्ड है, ठीक है ना। अगर एन टू एच फोर भी होता है, देखो ये चार बॉन्ड ऐसा एक लोन पेयर बच जाता है ताकि ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, और नाइट्रोजन पॉजिटिव वाला चार बॉन्ड बनाता है, ठीक है। तो ये पहला कंप्लीट, या पॉजिटिव वाला चार बॉन्ड है, ओ माइनस वाला वन बॉन्ड है, मतलब पक्का इसमें सबका ऑक्टेट कंप्लीट है। इसी तरीके से हमें जल्दी काम करना है। अगले को देखें बेटा, तो बीच वाला आपका चार बॉन्ड अगर न्यूट्रल वाला बना रहा है तो पॉसिबल ही नहीं है बेटा, उसके बाद ऊपर से उसने लोन पेयर दिखा दिया है तो दस इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। अगले वाले में क्या गड़बड़ हो रही है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, दो बॉन्ड और एक लोन पेयर। आ रही मेरी बात समझ में? तो इस तरह से छोटे मोटे क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है बेटा, तो ठीक है ना। हमने क्वेश्चंस भी करे हैं बेटा, बट सिंस ये चैप्टर ही ऐसा है कि इसमें थ्योरी ही क्वेश्चंस हैं, तो आई होप आज का सेशन, अब मैं इसके है ना यहीं से हम नेक्स्ट सेशन में आगे बढ़ेंगे बेटा। मैंने बता दिया क्या क्या करना है, कुछ कंपाउंड्स के स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, इसके फेल्यूर एक्सेप्शंस को समझेंगे, फॉर्मल चार्ज को समझेंगे और we will start valence bond theory VBT, ठीक है। मुझे उम्मीद है बेटा आज का सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको, आपके कॉन्सेप्ट जो भी थोड़े बहुत डामाडोल थे। पहला सेशन है बेटा, हो सकता है आप में से कई बच्चों को ये सब चीज़ें आती हो, बट एज ए टीचर मैं सीधे वीबीटी तो नहीं चालू कर सकता था, इसलिए मैंने एक एक चीज़ को समझाया है, ठीक है। आगे हम थोड़ा सा पेस भी बढ़ाएंगे बेटा और चीज़ों को और फास्ट करेंगे, ठीक है। आप सभी का अगले सेशन में मैं स्वागत करता हूँ। Till then good bye.